हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का Magnet Brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको Kindergarten से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाए जाते हैं। जैसा कि आज हम आपको कक्षा सात Sanskrit के सप्तम पाठ sankalp siddhidayak इसको पढ़ाने वाले हैं। अच्छा, इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ है संकल्प। संकल्प क्या होता है? आप किसी भी काम करने, आप कोई भी काम करना चाहते हो और उस काम को पूरा करने के लिए आप एक दृढ़ निश्चय कर लेते हो, तो उस दृढ़ निश्चय, वो आपकी जो प्रबल इच्छा शक्ति है, जो आपका निश्चय है, उससे सिद्धिदायक यानी उससे आपको सफलता प्राप्त हो ही जाती है। यानी संकल्प जो होता है वो सिद्धिदायक होता है। संकल्प यानी हमारा दृढ़ निश्चय हमें सफलता को देने वाला होता है। ये इस पाठ का अर्थ निकलता है। ये तो बिल्कुल यथार्थ भी है कि अगर आप किसी भी काम करने के लिए दृढ़ संकल्प यानी दृढ़ इच्छा कर लेते हैं कि नहीं मुझे ये काम करना है, तो वो काम भी पूरा होता है और उसमें आपको सफलता भी मिलती है। तो यहाँ पर जो एक ये जो कथा दी गई है, है तो शिव पार्वती की कथा पुराणों में बताया गया है। Sanskrit के जो महाकवि कालिदास हुए, उन्होंने भी अपने कुमार संभवम में, यहाँ अपनी रचना कुमार संभवम में भी इसका वर्णन किया। तो इसका हम संवाद को पढ़ेंगे कि शिव पार्वती का यहाँ पर संवाद है, क्या हुआ है, क्या बात हुई है, क्या घटना हुई है, इसको हम पढ़ते हैं। तो पार्वती, शुरुआत की आपको बता रहे हैं, शुरुआत कैसे होती है कि पार्वती शिवम यानी पार्वती शिवम, शिव को, अब को का अर्थ क्यों निकाला? क्योंकि द्वितीया विभक्ति लगी हुई है। पार्वती शिवम यानी शिव को पति रूपेण, पति के रूप में अवांछत, चाहती हैं। वंश का अर्थ क्या हुआ? चाहना, और अवांछत यानी चाहती थी, क्योंकि अभी की बात नहीं हो रही है, पहले की बात है, भूतकाल की बात है, तो कहा अवांछत। शिव पार्वती शिवम पति रूपेण अवांछत, पार्वती शिव को पति के रूप में चाहती थी। एतत् अर्थम, एतदर्थम शब्द हमारा किससे मिलकर बना है? एतत् अर्थम। अच्छा, एतत् अर्थम से ये द कहां से आया? तो यहाँ पे एक हमारी जशत्व संधि होती है जिसमें कि जो हमारा त होता है आगे आने वाले स्वर व्यंजन की वजह से तो अपने ही तृतीय अक्षर में परिवर्तित हो जाता है। तो ता का तीसरा अक्षर कौन सा है? त, थ, द, द में परिवर्तित हो गया और ये जो आ है इसमें आके मिला तो इसने इसको पूरा कर दिया और बचा क्या? थम। तो ये हमने बन गया एतद अर्थम शब्द, किससे? एतद अर्थम से। ठीक है, अब यहाँ कहते हैं एतत् अर्थम यानी इसके लिए, इसके लिए, एतदर्थम इसके लिए, सा यानी वे। अब वे, वह तो हम देखिए वैसे तो सा का अर्थ वह होता है, किसी स्त्रीवाची शब्द के लिए सा लगाते हैं जब उसके लिए हम वह का प्रयोग करते हैं, जैसे कहते हैं शी, है ना, ही और शी लगाते हैं, ऐसे ही यहाँ पर हम सा और सह लगाते हैं। सह लगाते हैं पुल्लिंग के लिए और सा लगाते हैं स्त्रीलिंग के लिए। सा यानी वह, तपस्याम तपस्या को, कर्तुम करने के लिए, कर्तुम यानी करने के लिए, इच्छत वो इच्छा करती हैं। सा वे, स्वकीयम अपनी, मनोरथम अपने मनोरथ को, मात्रे, अब माता शब्द हमारा जो माता शब्द होता है, मातृ शब्द होता है मूल रूप, माँ को हम संस्कृत में मातृ कहते हैं, जिसका मूल रूप तो मातृ होता है, उसमें जब तृतीया विभक्ति लग जाती है तब वही शब्द हमारा मातृ बन जाता है, यानी माता से न्यवेदयत निवेदन करती हैं। सा यानी वे, स्वकीय मनोरथम अपने मनोरथ को, अपने मन की, मनोरथ का अर्थ क्या हुआ, मन की इच्छा को, मनोरथ का अर्थ क्या हुआ, मनः रथ शब्द से बन मिलकर बना है मनोरथ, यानी मन के इच्छा को मातृ माता से न्यवेदयत निवेदन करती है। न्यवेदन के अर्थ क्या हुआ, बताया या निवेदन करती है, बताती है, ठीक है, निवेदन करती है। एक और अर्थ आप जोड़ लेंगे इसमें, ठीक है, क्योंकि इसका निवेदन करती हैं या बताती हैं, अपनी माता को पुत्री बताती ही हैं, तो ऐसी उन्होंने सा अपनी स्वकीयम मनोरथम अपने मनोरथ को, अपने मन की इच्छा को मातृ निवेदत माता से कहती हैं या माता को बताती हैं या निवेदन करती हैं। तत्श्रुत्वा उसको सुनकर, माता मैना, उनकी जो पार्वती की माता है जो मैना, तत्श्रुत्वा उसको सुनकर, श्रुत्वा त्वा जहां लगा हुआ हो वहां कर या करके का अर्थ लगाइएगा आप, ठीक है। तुम जहां लगा हुआ हो अंत में वहां समझ लीजिएगा कि यहाँ पे के लिए का भाव आ रहा है। कर तुम, पठितुम, श्रोतुम, पढ़ने के लिए, चलने के लिए, चलितुम, हसितुम, हंसने के लिए, के लिए का भाव आ जाता है, ठीक है, तुम लगने से, त्वा लगने से कर या करके का भाव आ जाता है। तो कहते हैं तत् श्रुत्वा वह सुनकर, माता मैना, माता मैना क्या होती है, चिंताकुला अभवत, चिंता से आकुल हो जाती है, चिंता में पड़ जाती है, चिंता से व्याकुल हो जाती है। मैना, मैना कहती हैं, वत्से कहती हैं बेटी, वत्से हे प्रिय, हे बेटी, मनीषिता देवता यानी एक तुम मनीषिता यानी मन से इच्छित करो, वो सारे देवता ग्रहे एव निवसंती, जिनकी इच्छा करो वे सारे इच्छा। मनीषिता का अर्थ क्या हुआ कि चाहने, तुम्हारे सारे इच्छित, इच्छित यानी जिनको तुम चाहो, जिन देवताओं को चाहो, मनि ईशित, मन ईश, मन से जिनको ईशित करो, आप मन में जिनको चाहो, ऐसे देवता ग्रहे एव संति। ये मनीषित देवता तो यानी मन में जिनको चाहो वैसे देवता तो ग्रहे एव घर में ही हैं। घर में, मैं का अर्थ क्यों लगाया? ग्रह शब्द में, गृह शब्द में एक ही मात्रा सप्तमी विभक्ति से लगाई जिसमें कि मैं का अर्थ निकल रहा है। कह रहे हैं घर में, एव का अर्थ हुआ ही, घर में ही संति, घर में ही है। तो तपः, तपः कठिनम भवति। देखो उन्होंने कहा मनीषितः देवता गृहे एव संति, तपः कठिनम भवति, जो तप होता है वो कठिन होता है। तव, तव यानी तुम्हारा, तव का अर्थ क्या होता है? तुम्हारा। तव शरीरम, तुम्हारा शरीर, सुकोमलम वर्तते, सुकोमल यानी बहुत कोमल तो है लेकिन और भी सुकोमल से उसका कोमलता का और अर्थ बढ़ गया। यानी सुकोमलम वर्तते, बहुत अधिक तुम्हारा कोमल है। गृहे एव वस, घर में ही रहो, घर में ही। गृहे, घर, ग्रह शब्द में एक ही मात्रा सप्तमी विभक्ति जिसका अर्थ हुआ घर में, एव का अर्थ हुआ ही और वस का अर्थ हुआ रहो, घर में ही रहो। अत्रैव यानी अत्र एव, यहाँ ही, यही शब्द अत्रैव शब्द हमारा किससे मिलकर बनता है? अत्र और एव से, जिसका अत्र का अर्थ होता है यहाँ, एव का अर्थ होता है ही, यही। अब इसी को साथ में मिलाकर अत्र एव, यहाँ ही नहीं क्या क्या हम कह देते हैं यही, यही। तब तवाभिलाषा, अब तवाभिलाषा किस शब्द से मिलकर बना है? तव अभिलाषा, तव अभिलाषा, ठीक है। अब तव अभिलाषा शब्द का अर्थ क्या हुआ? तव यानी तुम्हारी अभिलाषा, तुम्हारे मन की इच्छा सफल भविष्यति, सफल हो जाएगी। तुम घर में ही रहो, अत्रैव यही, तव अभिलाषा तुम्हारी इच्छा सफल भविष्यति, सफल हो जाएगी, सफल भविष्यति हो जाएगी, यही तुम्हारी इच्छा पूरी हो जाएगी। क्योंकि कह रहे हैं वत्से मनीषिता देवता, यानी मन में जो तुम इच्छा करो वैसे देवता ग्रहे एव संति, तो घर में ही है, ठीक है, क्योंकि वो कहाँ रहती थी? हिमालय पर्वत पर, ठीक है। अब कह पार्वती कहती है अम्ब यानी माता, तादृश अभिलाष, उस प्रकार की, तादृश शब्द किससे मिलकर बना? उस प्रकार को बताने के, तादृश अभिलाषा उस प्रकार की अभिलाषा तू, जिस प्रकार की मैं चाह रही हूं उस प्रकार की अभिलाषा तू तपसा एव पूर्णा भविष्यति, उस प्रकार की अभिलाषा तो, अब जो तू शब्द बना है इसको तू हमारा जो अव्यय है एक, इसका अर्थ होता है तू, तादृश उस प्रकार की, ता, सादृश यानी इस प्रकार की समान दिखने वाली, सा, समान, और तादृश का अर्थ हुआ उस प्रकार की, उस प्रकार की या वैसी अभिलाषा वैसी इच्छा तो तपसा, तपस शब्द में तृतीया विभक्ति लगी है जिसका अर्थ निकल रहा है तपस्या के द्वारा एव का अर्थ हुआ ही। तादृश अभिलाषा तु, उस प्रकार की अभिलाषा तो तपसा एव पूर्ण भविष्यति, तप के द्वारा ही, तपस्या से ही पूर्ण होगी। वैसी अभिलाषा तो किसकी होगी? अब शिव को पाने की इच्छा है तो इस प्रकार की अभिलाषा तो तपस्या से ही पूर्ण होगी। अन्यथा नहीं तो, अन्यथा का अर्थ क्या हुआ? नहीं तो तादृशम पतिम कथम प्राप्स्यामि, नहीं तो तादृशम यानी उस प्रकार के, तादृशम दृश्य का अर्थ होता है दिखना और ता का अर्थ हुआ उस प्रकार के, उस प्रकार के दिखने। देखिए तादृश और सादृश शब्द कैसे बना कि दृश्य धातु होती है दिखने वाली, उसी के अर्थ में ये रूप बनते हैं हमारे, उस प्रकार के यानी उस जैसे। तादृशम उस प्रकार के पतिम, उस प्रकार के पति को कथम यानी कैसे प्राप्स्यामि, उन प्र, उस प्रकार के पति को मैं कैसे प्राप्त करूंगी, जैसी मेरी अभिलाषा है, जैसी मेरी इच्छा है, तो तादृशम पतिम कथम प्राप्स्यामि, कैसे प्राप्त करूंगी। अहम मैं तपः एव चरिष्यामि, मैं तो तप ही करूंगी। इति मम संकल्पः, ये मेरा संकल्प है। अहम मैं तपः एव तप ही चरिष्यामि करूंगी, इति ऐसी मम संकल्प, ऐसा मेरा संकल्प है, मैं तो तप ही करूंगी, नहीं तो उस प्रकार की अभिलाषा और वैसा पति मेरे नहीं मिलेंगे, ऐसा पार्वती ने कहा। मैना कहती है पुत्री त्वमेव में जीवन अभिलाषा। अब कहती है अब माँ है वो तो, अब तप की बात सुनकर के पुत्री कोमल है, है ना, अब उस कैसे तप करेगी, तो ऐसा सुनकर मैना कहती है कि पुत्री त्वमेव यानी तुम ही, त्वमेव शब्द किससे मिलकर बना है? त्वम और एव से, जिसका अर्थ निकलता है तुम ही, तुम ही मैं यानी मेरे, त्वमेव यानी तुम ही मैं, जीवनाभिलाषा जीवन की अभिलाषा हो, जीवन की इच्छा, मतलब मेरा जीवन तो तुमसे ही है, मेरे जीवन की अभिलाषा तो तुम ही हो। जीवनाभिलाषा किस किन शब्दों से मिलकर बना है? जीवन को अलग करेंगे और अभिलाषा को अलग करेंगे तो हमारे पास दो शब्द मिल जाएंगे, जीवन अभिलाषा, ठीक है, ठीक है, जिसका अर्थ हुआ जीवन की अभिलाषा। तो तुम ही मेरे जीवन की अभिलाषा हो पार्वती। सत्यम सत्य है, परम लेकिन, परम का अर्थ क्या हुआ? लेकिन मम मनः मेरा मन लक्ष्यम प्राप्तुम, मेरा मन लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आकुलितम वर्तते, मेरा मन तो लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आकुलित है, व्याकुल है। आकुलितम का अर्थ क्या हुआ? व्याकुल है, तत्पर है।
सिद्धिम प्राप्य, सफलता को, सिद्धिम यानी सफलता, और उसमें माँ हलंत लग गया, अनुस्वार लग गया, द्वितीय विभक्ति लग गई, इसका अर्थ निकल आया सिद्धिम यानी सफलता को। प्राप्य, प्राप्त करके, अब प्राप्य यहाँ पे भी ल्यप लकार लगा हुआ है, इसलिए कर और करके का अर्थ हमने निकाला। ल्यप जो प्रत्यय होता है और इक्त्वा जो प्रत्यय होते हैं, ये दो प्रत्यय ऐसे होते हैं जिन जो किसी भी धातु में लग जाते हैं और कर और करके का भाव दर्शाते हैं। ये ल्यप या इक्त्वा प्रत्यय जहां पर लगते हैं उन धातुओं में हम कर या करके का अर्थ लगाते हैं। अच्छा, ल्यप प्रत्यय की पहचान क्या होती है? उसके अंत में या जुड़ता है और इक्त्वा प्रत्यय में त्वा जुड़ता है, ठीक है। अच्छा, ल्यप प्रत्यय ऐसा क्यों, जब दोनों का अर्थ एक ही निकल रहा है तो ल्यप की जरूरत क्या हुई, इक्त्वा कर देते, या इक्त्वा था तो ल्यप की क्या जरूरत थी, एक ही काम हो सकता था। लेकिन कुछ धातुएं जो उपसर्ग वाली होती हैं, उपसर्ग वाली धातुओं में हमारे पास क्या होता है, देखिए उपसर्ग जिनमें लगा <laughs> उपसर्ग जिन धातुओं में लगा हुआ हो, ठीक है, उनमें उनमें हम ल्यप प्रत्यय लगाते हैं, और जिनमें उपसर्ग ना हो, साधारण धातुएं हों, उनमें हम क्त्वा प्रत्यय लगाते हैं। ये इनमें अंतर होता है। जैसे यहाँ पे आप धातु में प्र उपसर्ग लग गया था तो इसलिए ये प्र में प्राप बना और उसमें या लगा दिया तो प्राप्य यानी प्राप्त करके, सिद्धिम प्राप्य यानी सिद्धि को प्राप्त करके, सफलता को प्राप्त करके, पुनः यानी फिर से, तद तवैव तव एव, तवैव यानी तुम्हारी ही, तवैव शब्द किससे मिलकर बना है, तव और एव शब्द से, यानी तुम्हारी ही तवैव। यहाँ पे हमारी कौन सी हुई है, वृद्धि संधि हुई है, आ और ए के मेल से ऐ की मात्रा बन गई है। तवैव तुम्हारी ही शरणम आगमिष्यामि, तुम्हारी ही शरण में आ जाऊंगी। अद्यैव, अब यहाँ पे कहते हैं, देखिए एव का कितना अर्थ यहाँ पे है, अद्यैव, अद्य एव यानी आज ही, विजया विजया के, विजया के साकम यानी साथ में, गौरी शिखरम गौरी शिखर को गच्छामि जाऊंगी, गौरी शिखर को जाऊंगी, आज ही मैं गौरी शिखर पर चली जाऊंगी, ऐसा उन्होंने कहा। ठीक है, साकम का अर्थ होता है साकम, सार्धम, समम, ये सभी अर्थ हमारे साथ को दिखाते हैं। ठीक है, अब पार्वती मनसा वचसा कर्मणा च तपः एव तपसी तपति स्म। अब पार्वती जो थी वो मन से, वचन से, कर्म से मन से, वचन से और कर्म से तप ही तपति इसमें तपस्या ही करती रहती थी। कदाचित कभी कभी रात्रौ, रात्रि में स्थंडिले, स्थंडिल का अर्थ क्या हुआ? कैसी भूमि पर, जिस पे कुछ बिछा भी नहीं हो, ऐसी बिल्कुल भूमि पर, और कदाचित शिलायाम स्वपति इसमें, कभी कभी रात्रि में किसमें? भूमि पर, और वो भी जमीन कैसी? बोली जिस पर कुछ भी बिछा नहीं हो, सी समतल सरा धरातल पर, और कभी कभी कहाँ पर? शिलायाम, कभी कभी चट्टान पर, स्वपति इसम, जहां पर वो कौन थी? एक राजकुमारी थी, है ना, एक देवी थी, सोचिए एक शक्ति की स्वरूपा थी, उनके पास कौन सी शक्तियां नहीं थी, शक्ति के बल पर वो क्या नहीं कर सकती थी, लेकिन उन्होंने यहाँ पे अपना तप दिखाया, अपना दृढ़ निश्चय दिखाया, अपने त्याग की भावना दिखाई। तो उन्होंने अपने सुखों को त्यागा। कभी कभी रात्रि में स्थंडिले, कदाचित शिलाया में स्वपति, स्वपति यानी सोती, इसमें लगाने से थाथी थी का भाव लग जाता है। स्वपति इसमें सोती थी। एकदा विजया अवदत, एक बार विजया अवदत बोली, क्या बोली विजया? कहती है सखी तपः प्रभावात, के तप के प्रभाव से हिंस्त्र पशुओं अपि, हिंसक पशु भी, हिंस्त्र पशु पशुओं अपि, यहाँ पे उत्व संधि हुई है। हमने अभी चार या पांच बार पाठ आपको पढ़ाया था, वहां पे उत्व संधि को हमने समझा दिया था कि ये जो अवग्रह का चिन्ह है वो आ की वजह से आता है, और ये जो ओ की मात्रा है वो उत्व संधि के विसर्ग के स्थान पे ओ की मात्रा आ जाती है। तो इसका अर्थ क्या निकल रहा है? हिंस हिंस्त्रः पशवः अपि, यानी हिंसक पशु भी। सखी तपः प्रभावात, तप के प्रभाव से हिंस्त्र पशु अपि, हिंसक पशु भी तव यानी तुम्हारे सखायः जाता, सखा हो गए हैं, तुम्हारे मित्र हो गए हैं। सखा यह जातः, सभी जातः यानी हो गए हैं, सभी क्या हो गए हैं? तुम्हारे मित्र बन रहे हैं। हिंसक पशु, शेर घूम रहे हैं, चीते घूम रहे हैं, भालू घूम रहे हैं, लेकिन वो भी तुम्हारे सखा हो गए हैं तुम्हारे तप के प्रभाव से। पंचाग्नि, पंचाग्नि यानी पंच अग्नि, व्रतम अपि त्वम अतपः, तुम, तुमने, त्वम यानी तुमने, पंचाग्नि व्रतम अपि, व्रतम अपि शब्द किससे मिलकर बना है? व्रतम और अपि से। व्रत को भी, जिसका अर्थ निकला व्रत को भी अतपह किया। अच्छा, पंचाग्नि क्या होता है? पंच का अर्थ होता है पांच और अग्नि होती है आग। तो पार्वती जी की तपस्या आप देखिए, पंचाग्नि पता है कब लगाती थी? जब जो मई और जून की जो भीषण गर्मी होती है उस समय पर वो बीच में बैठ के अपने चारों ओर पांच, अपने पांच ओर अग्नि को प्रज्वलित करती और उसमें बैठ के तप करती। कालिदास जी का कुमार संभव की का कुमार संभवम जो रचना है उसमें आप पढ़िए, पार्वती जी के तप की बात आप देखेंगे कि इतनी कठिन तपस्या कोई कर नहीं सकता है जितनी कि उन्होंने किया। जब क्या कहते हैं, जो हमारी ये शीत आती है ना, शीतकाल, हमारी सर्दियां आती हैं, सर्दियों में जब कड़ाके की जब ठंड पड़ती है, उस समय पर उन्होंने जल में खड़े होकर तपस्या की। उस ठंड में, ठंड में वो कैसे होती थी, बिल्कुल यहाँ तक, जहाँ तक गले तक पानी आ जाए, यहाँ तक खड़े होके वो तपस्या करती थी और एक पैर पर खड़े होके तपस्या करती थी जल के अंदर। और कहा जाता है कि जब वो कमर में जो बांधते हैं ना, कमर बंद बांधते हैं, बांध कुछ वलकल वस्त्र धारण करने के लिए भाई बांधते हैं, तो उसमें वो, वो क्या करती थी, आपने कुशा देखी होगी, कभी कभी कुछ चीज़ देखी होगी आपने, हम आपको थोड़े से याद करवाने की कोशिश करवाते हैं। आपने देखा होगा जब होम हवन कभी करवाते हैं आपको, तो आपको एक तरह की यहाँ पे एक अंगूठी जैसी पहनाई जाती है, वो भी किसी तरह की घास की घास होती है और वो बहुत नुकीली होती है, उसको कुश कहते हैं। और वो कुशा क्या होती है, उसकी को ऐसा करके और बना लेते हैं, जबकि वो इतनी तेज़ धार वाली होती है कि अगर उसको हम ऐसे तेज़ी से अगर छू ले तो हमारा हाथ कट जाए, इतनी वो कैसी होती है, पैनी होती है। तो उसका क्या बनाती थी, उसका कमरबंद अपने कमर में बांधती थी। मतलब इतनी कठिन तप उन्होंने किया कि हर विपरीत परिस्थितियों में विपरीत काम किया। जब कैसा हो रहा, कड़ाके की गर्मी पड़ रही है, भीषण गर्मी पड़ रही है, उस समय पे पंचाग्नि में उन्होंने तप किया। जब कड़ाके की ठंड पड़ रही है तब उन्होंने जल में खड़े होकर तपस्या की। फिर कहते हैं कि बताते हैं, उसमें कुमार संभवम में पढ़ा हुआ है, कहते हैं कि जब बारिश होती थी तब वो गुफाओं के अंदर नहीं रहती थी, गुफाओं के बाहर चट्टानों पर वहां पर खड़े होकर तपस्या करती थी। और फिर पहले तो केवल पत्ते सब चीजें खाती थी और उसके बाद तो उन्होंने सिर्फ वायु का सेवन करना शुरू किया था, पत्ते भी त्याग दिए थे। तो यहाँ पे वही वही कह रही है, पंचाग्नि व्रतम अपि त्वम अतपः, पंचाग्नि व्रत भी तुमने किया, पुनरपि यानी पुनः अपि, फिर भी, पुनः अपि शब्द, पुनरपि किससे मिलकर बना है, पुनः और अपि शब्द से। यहाँ पे रत्व संधि हुई है हमारी, विसर्ग हमारे रा में परिवर्तित हुआ और रा वो भी आधा था तो आगे वाला आ इसमें जुड़ गया, इसीलिए ये रा हमारे सामने पूरा आ गया और पुनरपि ये हमारा शब्द बना, यानी पुनः अपि यानी फिर भी, तब तुम्हारी, पुनरपि तब अभिलाषा, फिर भी तुम्हारी अभिलाषा ना पूर्ण अभवत, फिर भी तुम्हारी अभिलाषा पूर्ण नहीं हुई। और कहते हैं फिर तुमने पंचाग्नि में भी तप किया, सब कुछ करने के बाद भी तुम्हारी अभिलाषा पूर्ण नहीं हुई। तो पार्वती कहती हैं, अयि विजये, अरे विजया, किम ना जाना से, क्या नहीं जानती हो, मनस्वी, जो मन में इच्छा करने वाले होते हैं, कदापि कदापि यानी कभी भी धैर्यम ना परित्यज, धैर्य को नहीं छोड़ते हैं। त्यक धातु होती है, त्यज का अर्थ त्यागना होता है, परित्यज यानी नहीं छोड़ते हैं। अपिचा और मनोरथानाम अगति नास्ति, और भी, और मनोरथ को भी अगति नास्ति नहीं छोड़ते हैं। ना ही क्या कहते हैं उन और इच्छाओं को भी नहीं छोड़ते हैं, ना तो धैर्य को छोड़ते हैं और ना ही अपनी मनोरथ यानी अपनी इच्छाओं को भी नहीं विफल होने देते हैं, नहीं विफल होने देते हैं। अब विजया कहती है त्वम, तुम, अब वो फिर फिर समझाती है क्योंकि उसको लग रहा है कि उसकी सखी कितना तप कर रही है और उसके बाद भी उसकी इच्छा पूर्ण नहीं हो रही है, ठीक है ना। तो क्या कहती है, कहेगी विजया कहेगी त्वम वेदम अधीतवती, तुम वेदों को जानती हो, यज्ञम यज्ञ को संपादितवती, तुम यज्ञ को संपादित करती हो, तुम वेदों को जानती हो, तुम वेदों का अध्ययन करने वाली हो, तुम यज्ञों का संपादन करती हो यानी तुम यज्ञों को करती हो, तुमने यज्ञों को संपादित किए, तपः कारणात्, तप के कारण से जगति तब प्रसिद्धि, जगत में तुम्हारी प्रसिद्धि हो गई है, तुम्हारी प्रसिद्धि हुई, तुम्हारे मतलब इतना तुम तप कर रही हो कि जगत में तुम्हारी प्रसिद्धि हो चुकी है। अपर्णा इति नामना अपि त्वं प्रथिता, अपर्णा पर्ण पहले मतलब पर्ण को खाने वाली थी और फिर उसके बाद उसको भी छोड़ दिया तो उनका नाम हो गया अपर्णा, यानी बिना पर्ण के भी रहने वाले। कहते हैं अपर्णा इति नामना अपि त्वं प्रथिता, अपर्णा इस नाम से भी त्वं प्रथिता, तुम प्रसिद्ध हो, तुम प्रसिद्ध हुई क्योंकि तुम्हारे तप ने, तुमने तप इतना भीषण तप किया, इतना कठोर तप किया कि तुम्हारा नाम अपर्णा रख दिया गया। पुनरपि फिर भी तपसः फलम नैव दृश्यते, फिर भी तप का फल, फिर भी तपस्या का फल नैव न एव, न एव, न एव शब्द से नैव बना हुआ है, यानी नहीं, न ही, न ही कर दीजिए तो नैव नहीं बन जाता है हमारा, ठीक है। कहते हैं फलम नैव दृश्यते, फिर भी तुम्हारी तपस्या का, तपसः फलम, तपस्या का फल नैव दृश्यते, नहीं दिखाई दे रहा है। पार्वती कहती है अई अरे आतुर हृदय, अरे व्याकुल हृदय वाली, आतुर यानी व्याकुल हृदय वाली, कथम तुम चिंतिता, क्यों तुम चिंता करती हो, कथम क्यों चिंतित हो तुम। अब नेपथ्य में मतलब कुछ दूर से, अई अई भो, अरे अहम आश्रम वटु, मैं आश्रम का वटु हूँ। वटु का अर्थ क्या हुआ? ब्रह्मचारी। मैं आश्रम का ब्रह्मचारी हूँ। जलम वांछामि, जल को चाहता हूँ। अब सम कहती है स संभ्रमम, संभ्रम अचानक से, किसके साथ? घबराहट के साथ, भ्रम के साथ में। स यानी सहित, संभ्रमम भ्रमण, भ्रमित होने के साथ साथ घबराहट के साथ में कि अरे ये कौन आ गया। विजय, अब संभ्रमम अचानक से भ्रमित होकर कहती है विजय पश्य, देखो, को अपि वटु अतो आगतो अस्ति। पश्य यानी देखो, को अपि कौन सा, कौन वटु, कौन से ब्रह्मचारी आगतो अस्ति आए हुए हैं। विजया झटती अगच्छत, विजया जल्दी शीघ्रता के साथ जाती है। सहसैव अचानक से ही, और जैसे ही विजया जाती है, कहती है विजया झटती अगच्छत, विजया जल्दी जैसे ही जाती है, शीघ्र गई वहां पे वटु रूप धारी, वटु का रूप धारण किए हुए शिव तत्र प्रावेशत, वहां पर प्रवेश करते। संस्कृत का सप्तम पाठ sankalp siddhidayak, इसका हमने आपको आधा पार्ट पढ़ा दिया पहले वीडियो में, ठीक है, जिसमें कि हमने क्या पढ़ा कि पार्वती अपनी माता मैना को कहती हैं कि मुझे शिव को पति के रूप में चाहती हूँ और उसके लिए मैं तप करने जा रही हूँ। और जब वो तप करने के लिए जाती हैं तो वो बहुत कठिन तप करती हैं। उनकी सखी विजया भी उनके साथ में जाती है। तब जब पंचाग्नि का तप कर लिया उन्होंने, हर प्रकार के तप को करने के बाद फिर जब विजया कहती है कि तुमने इतनी कठिन तपस्या की और तुम्हें कोई फल प्राप्त नहीं हो रहा है, इसलिए मैं तो बहुत व्याकुल हो रही हूँ। तब पार्वती ने समझाया कि तुम व्याकुल मत हो, जो मनस्वी होते हैं, जो मन की इच्छाओं को पूरे करने के लिए दृढ़ संकल्प लेकर जाते हैं, वो कभी अपने पथ से विचलित नहीं होते हैं और वो कभी घबराते नहीं हैं, ना ही अपनी इच्छा को छोड़ते हैं कि नहीं पूरी हो रही है तो अब उसको छोड़ दें, ठीक है। तो इतनी ही उनका वार्तालाप हो रहा होता है, उतने में ही एक वटु यानी एक कोई ब्रह्मचारी आते हैं और कहते हैं कि मैं आश्रम का ब्रह्मचारी हूँ, मुझे पानी चाहिए। और वो थे कौन? कि वटु के रूप में, ब्रह्मचारी के रूप में शिव थे, भगवान शिव थे। अब वो आते हैं, अब क्या होगा, इनका संवाद आगे क्या होगा, क्या कथा होगी, इसको हम पढ़ते हैं। तो विजया कहेगी, वटो यानी हे ब्रह्मचारी, स्वागतम ते, तुम्हारा स्वागत है, आपका स्वागत है। उपविशतु भवान, भवान यानी आप, उपविशतु आप बैठिए। इयम में सखी, अब वो बता रही है, ये सखी है, ये विजया है, ये बता रही है इन वटु को, कहती है इयम यानी यह, मैं मेरी सखी पार्वती, ये मेरी सखी पार्वती है। शिवम प्राप्तुम, शिव को प्राप्त करने के लिए, अब के लिए का भाव आ गया यहाँ पे, हमने कहा था जहां तुम हो वहां के लिए लगा देना।
प्राप्तुम प्राप्त करने के लिए, अत्र यहाँ, तपः करोति यहाँ पर तप कर रही है। अत्र का अर्थ क्या होता है? यहाँ। वटुः हे तपस्विनी, अब वटु पूछते हैं, ब्रह्मचारी कहते हैं, हे तपस्विनी किम क्रियार्थम क्या करने के लिए, क्रियार्थम करने के लिए पूजोपकरणम वर्तते, कि पूजा को करने के लिए, तप को करने के लिए क्रियार्थम पूजा उपकरणम, पूजा के उपकरण हैं तुम्हारे पास। स्नानार्थम जल जलम लभम, क्या स्नान के लिए जल है? भोजनार्थम फलम वर्तते, भोजन के लिए फल है। तो तुम तो जाना से और तुम तो जानती हो कि जानती ही हो कि शरीरम आद्यम यानी पहले शरीर खलु धर्म साधनम, सबसे पहले तो धर्म साधना शरीर होती है, उसके बाद में कोई धर्म होता है, कोई तप होता है। क्योंकि भाई जगत में जितने भी काम किए जाते हैं हर व्यक्ति अपने शरीर के लिए ही करता है, अपने उदर पूर्ति के लिए ही करता है कि नहीं करता है, ये बताइए। जितने भी काम किए जाते हैं, कोई भी काम करता है, कोई भी प्रयत्न करते हैं, कोई भी काम करते हैं, वो सब अपने किसके लिए, अपने जीवन यापन के लिए करते हैं, अपनी उदर पूर्ति के लिए करते हैं, अपने शरीर के लिए ही करते हैं। तो यहाँ पर उन्होंने यही कहा कि हे तपस्विनी किम क्रियार्थम, क्या करने के लिए पूजन, अच्छा पूजनोपकरणम किससे मिलकर बना है हमारा, पूजन उपकरणम शब्द से। पूजनो कहते हैं पूज, पूज उपकरणम, पूज उपकरणम, ठीक है। यहाँ पे अ और उ के मेल से हमारा ओ की मात्रा बन गई, यहाँ पे गुण संधि हो गई है। पूजा के लिए कहते हैं पूजा उपकरणम, पूजा के लिए उपकरण है क्या, वर्तते यानी है। स्नानार्थम, स्नान अर्थ जहां लिखा हुआ हो के लिए का भाव लगाएंगे। स्नान के लिए जलम लभम, जल है क्या। फिर कहते हैं भोजनार्थम फलम वर्तते, भोजन के लिए फल है क्या। तुम तु जानसी, त्वम तु जानसी, तुम तो जानती ही हो, तुम तो जानती ही हो कि जानती ही हो, ही शब्द यहां से आया है, तुम तो जानती ही हो कि शरीरम आद्यम, जो शरीर होता है आद्यम यानी पहला, खलु धर्म साधनम, खलु यानी निश्चित ही धर्म साधन, धर्म का साधन तो सबसे पहला क्या होता है, हमारा शरीर ही होता है, है ना। अब कहते हैं पार्वती तूष्णीम तिष्ठति, पार्वती चुपचाप, तूष्णीम का अर्थ होता है चुप, पार्वती तूष्णीम तिष्ठति, पार्वती चुपचाप बैठती हैं। वटु, वटु कहते हैं, फिर से कहते हैं हे तपस्विनी किमर्थम तपः तपसी शिवाय, कहते हैं किमर्थम किस लिए, अब के लिए का आया क्योंकि अर्थ अर्थ दिख रहा है जहां पे आपको, वहां पे के लिए का भाव लगाइएगा, के लिए का अर्थ जोड़िएगा। किमर्थम किस लिए, तपः तपसी किस लिए तप कर रही हो, शिवाय शिव के लिए।
पार्वती पुनः तूष्णीम तिष्ठति, पार्वती फिर चुपचाप बैठी रहती हैं। विजया आकुली भूय, व्याकुल होकर, आकुली भूय, आकुल होकर, भूय यानी होना, आकुली आकुल यानी व्याकुल होकर कहती है, आम हाँ, तस्मै एव तपः तपति, उनके लिए ही, उसके लिए ही तप कर रही, उनके लिए ही तपः तपति, ही शब्द एव से आ रहा है बार बार देखिएगा, उनके लिए ही तपः तपति, उनके लिए ही तपस्या कर रही हैं। वटु रूपधारी शिव, वटु रूपधारी जो शिव हैं वो क्या करते हैं, यानी ब्रह्मचारी का जो रूप धारण करके शिव आए हैं, सहसैव, सहसा एव, यानी सहसा का अर्थ हुआ अचानक, एव जोड़ दिया तो बन गया ही, अचानक ही। अब सहसैव शब्द किससे मिलकर बना हुआ है हमारा, सहसा, सहसा का अर्थ क्या होता है, अचानक, और एव अचानक ही, सहसा एव, सहसैव उच्चै, जोर से उपहसति, उपहास करने लगते हैं, जोर से, अचानक से ही जोर से उपहास करने लगते हैं। और वटु कहते हैं अहि पार्वती, अरे पार्वती, सत्यम एव, सत्य ही है कि सत्य ही, सत्यम एव शब्द किससे मिलकर बना है, सत्यम एव, सत्यम और एव से, सत्य ही है कि त्वम शिवम पतिम इच्छसि, तुम शिव को पति के रूप में चाहती हो। उपहासन, फिर उपहास करते हुए कहते हैं नाम ना शिव, नाम तो उनका शिव है, अन्यथा अशिव, जबकि है अशिव, यानी शिव का अर्थ क्या होता है, स्वच्छ निर्मल। कहते हैं नाम ना तो शिव, नाम तो उनका शिव है, है ना, और कहते हैं अन्यथा अशिव, और है बिल्कुल अशिव, ठीक है। शमशाने वसति, शमशान में तो वास करते हैं। यस्य त्रीण नेत्राणि, तीन आंखें हैं, है ना, जिनकी तीन आंखें हैं। वसनम, वस्त्र को क्या करते हैं, वसन किसको कहा जाता है, वस्त्रों को। वसनम व्याघ चर्मम, वसन उनके क्या है, वस्त्र उनके व्याघ्र, किसकी, बाघ की खाल पहनते हैं। बताओ, तीन आंखें हैं, शमशान में रहते हैं, वसन जो उनका वस्त्र है वो व्याघ्र चर्म है, व्याघ्र यानी बाघ, बाघ की चर्म खाल, बाघ की छाल को वस्त्र में पहनते हैं। अंगराग चिता भस्म, अंगराग यानी अंग में लगाने वाला लेप उनका क्या है, जो हम लोशन, बॉडी लोशन लगाते हैं वो अंगराग में चिता भस्म लगाते हैं। चिता की जो राख निकलती है, चिताएं जलती, क्यों शमशान में रहते हैं तो चिता की जो राख होती है उसको अंगराग करते हैं, यानी अंग में लपेटते हैं चिता की भस्म को, राख को। परिजनांश, और उनके परिजन कौन है, भूतगण, भूतगण है क्योंकि शमशान में रहते हैं, भूत प्रेत भी सब उनके क्या है, परिजना, <coughs> परिजन है उनके। किम तमेव शिवम पतिमिच्छसि, क्या तुम तम एव वैसे ही उनको ही, उन शिव को ही पतिम इच्छसि, उन पति, उनको ही पति चाहती हो।
तो पार्वती क्रुद्धा सती, क्रुद्ध हो जाती है, क्रोधित हो जाती है, कहती अरे वाचाल, अरे ज्यादा बातें करने वाले वाचाल, अब सर दूर हट जाओ, दूर हट जाओ बिल्कुल। जगती, जगत में ना को अपि, ऐसा कौन है, ऐसा कौन है जो शिवस्य, शिव के यथार्थ स्वरूपम ना जानासी, ऐसे यथार्थ स्वरूप को नहीं जानता है, ना यहां से आएगा, नहीं जानती। जगत में कौन ऐसा है जो शिव के यथार्थ स्वरूप को नहीं जानता है? जगत में, जगती शब्द में मैं क्यों बोल रहे हैं, जगत शब्द में जगती बनता है सप्तमी विभक्ति में, जिसका अर्थ निकलता है मैं। जगत में ना को अपि, कोई भी शिव के यथार्थ स्वरूप को न जानाती। कौन है जो स्वरूप को नहीं जानता है, उनके यथार्थ वास्तविक रूप को कौन नहीं जानता है? यथा, जैसे त्वम असीव तथैव वत्सी, जैसे तुम हो वैसे ही बोल रहे हो, जैसे तुम हो वैसे ही बोल रहे हो, बाकी और ऐसा कौन है कि जो उनके यथार्थ स्वरूप को नहीं जानता है? क्या है कि जैसे तुम ब्रह्मचारी हो वैसे ही तुम बोल रहे हो। विजयाम प्रति, विजया के प्रति कहती सखी चल, सखी चलो, यह निंदा करोति, जो निंदा करता है, यह का अर्थ है जो, यह निंदा करोति यानी जो निंदा करता है, सहतु पाप भाग भवति, वह तो पाप का भागी होता ही है। जो निंदा करता है, जो बुराई करता है, वो तो पाप का भागी होता ही है, होता ही है। यह जो शृणोति, जो सुनता है, सो अपि, वो भी पाप का भाग भवति, वो भी पाप का भागी हो जाता है। इसलिए सखी चलो यहाँ से। तो पार्वती द्रुत गत्या, तेज गति से, द्रुत का अर्थ होता है तेज से, गत्या यानी गति के द्वारा, पार्वती द्रुत गत्या, पार्वती तेज गति से निष्क्रामती, निकलने लगती हैं। तदैव, वैसे ही पृष्ठता, पीछे, उनके पीछे से, वटोह रूपम, वटो के रूप को परित्यज, वट के रूप को, वट का कौन, ब्रह्मचारी के रूप को छोड़कर शिवः तस्याह हस्तम ग्रहणाति, जो तदैव पीछे से वैसे ही, तद एव शब्द से मिलकर बना है तदैव यानी वैसे ही, तद तदा और एव शब्द से मिलकर बना है हमारा तदैव, जिसका अर्थ हुआ वैसे ही, वैसे ही पृष्ठतः यानी पीछे से, वटोह यानी जो वट थे, वट कौन, ब्रह्मचारी रूपम, ब्रह्मचारी के रूप में, ब्रह्मचारी के रूप को परित्यज त्याग कर शिव, शिव जो होत कहते हैं तस्याह हस्तम, उनके हाथ को ग्रहण आती, पकड़ लेते हैं। पार्वती लज्जाया कंपती, पार्वती लज्जा से कंपित होने लगती हैं। शिव शिव, पार्वती प्रीतो अस्मि तव संकल्पेन, मैं तब यानी तुम्हारे संकल्प के द्वारा प्रीतो अस्मि, प्रीत हो गया हूं, मैं कैसा प्रसन्न हो गया हूं।
प्रेमपूर्ण हो गया हूँ, प्रसन्न हो गया हूँ तुम्हारी तपस्या के द्वारा। पार्वती तुम्हारी तपस्या से मैं प्रसन्न हो गया हूँ। अद्य प्रभृति, आज से ही, आज से लेकर अहम मैं तब तुम्हारा तापो तपो भी तुम्हारी तप के द्वारा कृत दासो, कृत दासो अस्मि, किया हुआ दास हूँ, तप के द्वारा बनाया गया दास हूँ। कृत यानी किया हुआ, बनाया हुआ या जीता गया। कहता है, कहते हैं अद्य प्रभृति, आज से ही, आज से लेकर ही अहम मैं तब तुम्हारा तपो भी, तुम्हारी तपस्या, तपस्या के द्वारा कृत दासो अस्मि, किया हुआ या जीता गया हुआ दास हूँ। अब कहते हैं, कहते हैं विनतानना, विनन विनत शब्द में आनंद जोड़ दिया, यानी विनत आनना। विन, विनतानना का अर्थ क्या हुआ? झुके हुए मुख से। आनंद का अर्थ क्या होती है? आनंद का अर्थ होता है मुख। झुके हुए सिर के द्वारा पार्वती विहसती, पार्वती हंसने लगती हैं। झुके हुए सिर के साथ में पार्वती हंसने लगती हैं। इस प्रकार से ये हमारा क्या हुआ, आपका पाठ पूरा हुआ। देखिए दृढ़ संकल्प, दृढ़ इच्छा थी तो उन्होंने भटकाया भी, भाई तपस्या की, फल नहीं मिला, कुछ नहीं मिला, कोई बात नहीं। फिर उसके बाद ब्रह्मचारी ने भी सौ बुराइयां की तो पार्वती को क्रोध आ गया, लेकिन उन्होंने अपना संकल्प नहीं छोड़ा और उसके फलस्वरूप क्या हुआ, भगवान शिव उनको प्राप्त हुए। ठीक है, तो शब्दार्थ हम साथ साथ में तो बता ही ही गए थे, एक बार और बस देख लेते हैं कि पति रूपेण यानी पति के रूप में, एतद अर्थम हमारा, एतदर्थम इसके लिए, अवांछित चाहती थी, मात्र यानी माता से, चिंताकुला यानी चिंता से परेशान, मनीषिता यानी चाहा गया या इच्छित, तादृशा यानी वैसा, अभिलाषा यानी इच्छा, तपसा, तपसा यानी तपस्या से, यानी जो आपके शब्दार्थ उसमें दिए हुए हैं उनको भी हमने आपको बता दिया। प्राप्स्यामि प्राप्त करूंगी, जीवन अभिलाषा जीवन की चाह या जीवन की अभिलाषा, आकुलितम परेशान होकर, साकम यानी साथ में, निष्क्रामति निकल जाती हैं, और मनसा यानी मन से। वह पाठ तो हमने पढ़ लिया और देखा किस किस प्रकार से अपने दृढ़ संकल्प के द्वारा सफलता प्राप्त की जाती है। जैसे कि शिव ने, पार्वती जी ने शिव को प्राप्त किया अपनी कठिन तपस्या के द्वारा, अपने दृढ़ संकल्प के द्वारा। तपस्या तो तब होती है जब हमारे मन में इच्छा शक्ति प्रबल होती है, है ना। किसी चीज को हम निश्चय अपने मन में कर लेते हैं, वो हमारा संकल्प होता है। ठीक है, तो अब अभ्यास में पहला प्रश्न हमारा आता है उच्चारणम कुरुत, यानी उच्चारण कीजिए। उच्चारण क्यों करने करवाते हैं? उच्चारण करने से आप जो बात करते हैं, आप जो संस्कृत के शब्द बोलते हैं वो शुद्ध रूप में बोलेंगे। लिखा है अबभत क्या लिखा है? अभवत, अकथयत, अगच्छत। यहाँ पे ये सारी चीजें ये क्या दर्शाने के लिए भी बताई जा रही हैं कि ये भूतकाल की क्रियाएं हैं। तीतः अंति सीथ थ आमी आवाह नहीं है, यहाँ पे यहाँ पे त ताम न इस प्रकार की क्रियाएं आने वाली हैं। जिनमें ये क्रियाएं लगी हुई हैं उनका भूतकाल के रूप में प्रयोग निकलेगा। भव यानी होना, अभवत यानी हुआ, अकथ अकथयत यानी कहा, अगच्छत यानी गई या गए या गया, ठीक है। न्यवेदयत यानी निवेदन किया, पूजयत यानी पूजा की, स्वपिति यानी सोपी सोती थी, तपति तपती है। अब यहाँ पे जैसे ही छोटी की मात्रा आई वहां पे ती आई, वैसे ही हमने वर्तमान काल की सोती है, तपति तपस्या करती हैं, प्राविशत यानी प्रवेश करते हैं, अवदत यानी कहा, वदति इसम। अब देखिए ती जहां लगते हैं वहां पे हम वर्तमान काल का रूप निकालते हैं, है का रूप लिखते हैं, है का रूप बोलते हैं कि तपस्या करती हैं, सोती हैं, इस प्रकार से। लेकिन अब हमें पता है कि ती तह अंति सी थ थ आमी आव आमह, ये लट लकार यानी वर्तमान काल में जोड़े जाते हैं। और इनके जो अर्थ हैं वो कैसे निकलते हैं कि पढ़ता है, पढ़ती है, पढ़ते हैं, तुम पढ़ते हो, मैं पढ़ता हूँ। ये था थी थे के लिए कैसे हो जाता है कि पढ़ता था, पढ़ पढ़ा, उसने उसने पढ़ा, उस वो पढ़ता था, सीता गाती थी, विद्यालय जाता था, था थी थे का तुम जाते हो, मैं जाता था, तुम जाते थे, मैं जाता था, सब में था थी थे का आ जाता है। तो <clears throat> उसके लिए हमारे क्या होते हैं, बोले त लगा त ताम ना, इस प्रकार के उपसर्ग जोड़े जाते हैं लंग लकार में। लेकिन यहाँ पे आप देखिए वसति लिखा हुआ है, इसका अर्थ निकल रहा है कि वास करते हैं, है ना, वसते हैं, रहते हैं। लेकिन इसमें लगा देने से उसमें था थी थे का अर्थ निकल आता है। किसका निकल आता है? थ थी थे का। तो जैसे ही वसति किसी भी क्रिया के साथ में बाद में इसमें लगा दिया जाए, समझ लेना उसको भूतकाल का परिवर्तित कर दिया है। कह रहे हैं वसति इसमें यानी रहती थी या रहता था, वसति इसमें, रक्षति इसमें रक्षा करता था, वदति, अब वदति अकेला आया तो कहती है, और चरति इसमें यानी करती है, ठीक है, विचरण करती हैं, चलती हैं। चर जो धातु है चलने का अर्थ बताती है, चर जो धातु है चरने का अर्थ बताती है। अब आप कहेंगे कि चरना तो उसको कहते हैं भाई जो घास फूस खाते हैं, कोई भी जानवर है वो घास खाते तो उसको भी तो चरना कहते हैं, उसके लिए भी तो यही चर धातु आती है। तो भाई वो चलते हुए खाते हैं, इसलिए देखिए अकेले बैठकर खा रहे होते तो, तो वो खाद धातु ही लगा देते हम उसमें, लेकिन आपने देखा होगा कि जो जानवर होते हैं वो क्या करते हैं कि चलते हुए चल चल कर खाते हैं, थोड़ा सा इधर से घास खा लिया उधर खा लिया, तो चलते हुए खाते हैं, इसलिए उनके लिए चर धातु लगाई जाती है। ठीक है, चरती इसमें यानी चलती थी, ये चलता था, ये चलती थी। करोति इसमें करती थी, गच्छति इसमें जाती थी, अकरोति यानी किया, <coughs> पठती इसमें यानी पढ़ती थी। सब में था थी थे का बोध लगा देते हैं, इसलिए हम उच्चारण के साथ में इनके आपको अर्थ भी बता देते हैं कि भाई ये क्यों आए हैं और उनका क्या अर्थ निकल रहा है। अब सबसे अच्छी एक इस यहाँ पर भी हमारी क्रियाओं को उसी प्रकार से बनाने के लिए बताया गया है। उदाहरणम अनुसृत्य यानी उदाहरण का अनुसरण करके रिक्त स्थानानि पूरयत, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो जैसा कि आपको पता है कि ती तह अंति सी थह थ आमी आव आमह हमारे कहाँ लगाए जाते हैं, वर्तमान काल में लगाए जाते हैं। <coughs> तो यहाँ पर ये देखिए लिखा है ती। अब जैसे ही ती लिखा है तो अब आपको टेबल हमने लास्ट वीडियो में जब हम करवा रहे थे, अपना छठवां पाठ पढ़ा रहे थे, छठवें के अंतिम पाठ में भी हमने ये बताया था कि लट लकार में प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष की एक वचन, द्विवचन और बहुवचन, इनके लिए जो हमारी क्रियाएं लगाई जाती हैं, क्रियाओं में जो प्रत्यय लगाए जाते हैं वो कौन से होते हैं, ती, तह और अंति। अब जबकि हमारे पास ती लिखा हुआ है एक वचन वाला, तो द्विवचन वाला क्या आएगा यहाँ पे, तह, और बहुवचन वाला क्या आएगा, अंति लग जाएगा। जो भी क्रिया होगी उसमें ती एक वचन में, तह द्विवचन में और अंति बहुवचन में, और इसमें इसमें लगाने से इनका था थी थे में भाव बन जाएगा, यानी पूजा करती थी, पूजा, दोनों पूजा करते थे, सभी पूजा करते थे। अब यहाँ पे देखिए तह लिख दिया है द्विवचन वाला, तो भाई बीच में क्या आता है, बोले ती तह अंति, तो यहाँ पे ती लिख देंगे, यहाँ पे अंति लिख देंगे और हमारी क्रिया बन जाएगी। मूल धातु क्या है, रक्ष, रक्ष में तह लगा हुआ है, ती और अंति हमें लगा देना है और इसमें सब में जोड़ना है, तो भाई इसमें हम जोड़ते जा रहे हैं। ठीक है, ऐसे ही लिखा है चरतः, क्या लिखा है, चरति चरतः। अब ती लगा दिया, तह लगा दिया, तो बच्चा क्या हमारा अंति, तो लिख दिया ती तह अंति, चरति चरतः चरंती। अच्छा यहाँ पे अंति यहाँ पे लिखा हुआ है, तो भाई कुरु धातु जो क्री धातु होती है वो अब उनके रूप थोड़े बहुत ही डिफरेंट बनते हैं, थोड़े अलग अलग बनते हैं, जिसमें कि ती लगाने पे वो कुर नहीं कह के हम उसमें कहते हैं करोति, फिर उसके बाद हो जाता है कुरु और फिर आता है कुरवंती, तो ये बनता है करोति कुरुतः कुर्वंती। ठीक है, तीतः अंति तो रहेगा, लेकिन यहाँ पे इस धातु में परिवर्तन बहुत सारे होते हैं, क्री धातु होती है ये।
री जो होता है उसमें अर में परिवर्तन हो जाता है। ये सब इसमें परिवर्तन होते होते कहीं करोति बन जाता है, कहीं कुरुतः बन जाता है और कहीं कुरवंती हो जाता है। ठीक है, तो ये टेबल आपने कर ली, समझ में आ गया कि तीतः अंति की तरह इसको पूरा करना है। इसमें लग जाने से मैं था थी थे का भाव लगा कि चलता था, चलते, दोनों चलते थे और बहुत सारे चलते थे, रक्षा करता था, रक्षा, दोनों रक्षा करते थे और बहुत सारे रक्षा करते थे। तीतः अंति लगा है, इसका मतलब ये नहीं कि आप इसमें है का अर्थ निकालेंगे, इसमें आप था थी थे का अर्थ निकालेंगे, क्योंकि वर्तमान काल की धातु के बाद अगर इस्म अव्यय लगा दिया जाए तो उसका अर्थ था थी थे में बदल जाता है। अब लिखा हुआ है इसी प्रकार से ताम और न, ताम और न। अब भूतकाल की क्रियाओं में जाओ, अब तीतः अंति यहाँ पे याद हो गई कि आपको वर्तमान काल की हो गई। अब ताम और न, ताम और न के लिए अब हम यहाँ पे क्या से देखिए प्रथम पुरुष की क्रियाएं लिखी हुई हैं। प्रथम पुरुष में लंग लकार में, किसमें? लंग लकार में, प्रथम पुरुष के लंग लकार में जब एक वचन <clears throat> लंग लकार के प्रथम पुरुष में जब एक वचन, द्विवचन और बहुवचन की जो क्रियाएं बनाई जाती हैं तो वो किस प्रकार से बनती हैं? बोले क्रिया के अंत में लगाया जाता है त, ताम, नह। मध्यम पुरुष में लगाया जाता है, पूरे ही लिखे दे रहे हैं, फिर आगे की भी आएगी तो अपन तो अपना अपने पास पूरी टेबल होनी चाहिए। मध्यम पुरुष में लगाया जाता है अह, तम और त। फिर इसके बाद उत्तम पुरुष में लगाया जाता है अम, अम, आव और आम। ठीक है, और भूतकाल की एक और विशेषता होती है कि क्रिया के आगे आगे अ लगा दिया जाता है और बीच में क्रिया लिख दी जाती है, धातु लिख दी जाती है और बाद में त ताम न लगा दिया जाता है। इस प्रकार से ये हमारा टेबल बनती है। ठीक है, सबके पहले, ऐसा नहीं कि केवल एक वचन के लिए, सभी में पहले आ लगा देंगे, फिर त ताम न अह तम ता अम आव आम जोड़ दिया जाता है। तो यहाँ पर भी क्या किया है, ताम और न, ताम और न लिख दिया है। तो पहला वाला क्या बचा है, त वाला बचा है। तो पूज धातु में, पूजय धातु में क्या होगा, अ आगे लगा देंगे, ताम की जगह पे त लगा देंगे, अपूजयत, अपूजयताम और अपूजयन। ठीक है, ऐसे ही अरक्षत, रक्ष धातु में आ लगा दिया, त हो गया तो ताम और न लगा देना है। आ तो लगेगा ही क्योंकि ये भूतकाल की क्रियाएं बन रही हैं। ठीक है, आगे देखते हैं। अब ये देखिए इसी में मध्यम पुरुष के लिए आ गई अह तम त, तो यहाँ पे देखिए क्या बना मध्यम पुरुष के लिए हमारे पास, तम लिखा हुआ है, तम यानी ये हमारे पास तम आ गया, तम लिखा हुआ है, आगे पीछे का क्या बचा है, अह नहीं लिखा है और त नहीं लिखा है, तो यहाँ लिख देंगे अपूजयः और यहाँ लिख देंगे अपूजयत। ठीक है, ऐसे ही चर धातु में हो जाएगा अचरह, अचरतम, अचरत, अह तम त। मध्यम पुरुष की क्रिया, ये भूतकाल की क्रियाओं को सिखाने के लिए ये आपके दे दिए गए हैं कि भूतकाल की क्रियाएं अब आपको याद हो जाए। कैसे करते हैं, त ताम न, अह तम ता और अम आव आम, तो ऐसे ही अलेखम अम आव तो अलिखाव और आम तो अलिखाम। ठीक है, ऐसे ही अचरयम अचरयाव अचरयाम। ठीक है, अम आव आम। तो ये आपकी भूतकाल की क्रियाओं को इसमें सिखाना था कि किस प्रकार की क्रियाएं बनेंगी और सभी का था थी थे में अर्थ बनता है। और ये इसलिए बताया कि था थी थे की जगह अगर कभी आपको लिखी तो है वर्तमान काल की क्रिया, वर्तमान काल की क्रिया तीतः अंति लगी है, लेकिन उसके बाद अगर इसमें जुड़ जाए जुड़ जाए तो वो भी हमारी भूतकाल में कहलाने लगती है। तो ये हो गई आपकी इस क्रिया की रिक्त स्थानों की पूर्ति। ठीक है, अब आगे चलते हैं। प्रश्न नंबर तीसरा लिखा हुआ है, प्रश्नानाम उत्तराणि एक पदेन लिखत, यानी प्रश्नों के उत्तरों को एक पद के द्वारा लिखिए, एक पद में लिखिए। सिर्फ आपको एक पद में लिखना है, शब्द में नहीं लिखना है। बार बार हम ये चीज बताते हैं आपको जब उत्तर करवाते हैं कि शब्द और पद क्या होता है, कि शब्द होता है राम और राम हो जाता है पद, यानी जिसमें विभक्ति लग जाती है वो पद बन जाता है। शब्द में जब विभक्ति लगती है तब वो पद बनता है। तो हमें पद में उत्तर देना है, यानी विभक्ति में उत्तर देना है। विभक्ति का अर्थ क्या हुआ, जो शब्द रूप हम याद करते हैं उनमें देना है। वो आप कैसे लगाएंगे कि कौन सी विभक्ति कहाँ आएगी, उसके लिए हम प्रश्नवाचक चिन्ह को देखते हैं। हम प्रश्नवाचक चिन्ह को समझ लेते हैं, उसकी विभक्ति को जान लेते हैं, तो उसी विभक्ति वचन में हम अपना उत्तर लिख देते हैं और हमारा उत्तर बिल्कुल सही हो जाएगा। क्योंकि आपको पता, आंसर तो आपको आ जाता है। जैसे ये हमारा पहला प्रश्न कहता है तपः प्रभावात, तप के प्रभाव से कौन सखया जाता, कौन सखी सखा हो गए थे, तप के प्रभाव से कौन सखा हो गए थे। तो आपको ये तो आ जाएगा कि हिंसक पशु क्या हो गए थे, हिंसक पशु उनके सखा हो गए थे। ठीक है, अब आपने कह दिया हिंसक पशु। अब हिंसक पशु को हमें क्या करना है, अब हिंसक पशु एक नहीं है, बहुत सारे हैं। अब हिंसक पशु में अगर बहुत सारे की विभक्ति लगानी तो कैसे क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि ये जो हमारा के शब्द है, के जो शब्द है वो कहाँ आता है, किम शब्द के, किम के शब्द रूपों में, पुल्लिंग में भी प्रथमा के बहुवचन में, तो हमें करना क्या है, जो उत्तर है उत्तर में प्रथमा विभक्ति बहुवचन लगा देनी है। तो हिंसक पशु में हिंसक शब्द किससे बनता है? हिंस्त्र, ठीक है। और पशु शब्द किससे बन जाता है? पशु का बहुवचन क्या बनेगा? प्रथमा विभक्ति बहुवचन में उकारांत जैसा बनाएंगे तो भानु भानो भानोह तो बन जाता है, तो भानवह बन जाता है। तो यहाँ पर हमारा बन जाएगा पशुवह, भानु शब्द बन जाता है भानवह, गुरु बन जाता है गुरुवह, तो पशु हमारा बन जाएगा पशुवह। कैसे बना? क्योंकि पशु शब्द में हमने प्रथमा विभक्ति बहुवचन का रूप लिख दिया, तो हमारा जो रूप बना वो क्या बन गया? हिंस्त्र पशुवह। जो विभक्ति वचन हमारे प्रश्नवाचक शब्द में हो वही हमारे उत्तर में आप लगाएंगे तो आपका जो उत्तर है वो बिल्कुल सही बनेगा, रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको समझ में आ जाएगा। और शब्द रूप हम इसीलिए बार बार कहते हैं कि शब्द रूप याद कर लीजिए, है ना, तो समझ में आएगा। पार्वती तप, अगला प्रश्न पढ़ते हैं। तो देखिए ये तो आपको समझ में आ गया। अच्छा, पूरे वाक्य में अकेला उत्तर लिखना है तो हिंस्त्र पशुवह लिख दीजिए, सिर्फ हो गया आपका उत्तर। वाक्य में लिखना है तो तपः प्रभावात के के स्थान पे हिंस्त्र पशुवह सखाय जाता लिख दीजिए, हो गया उत्तर आपका, ठीक है। आगे देखते हैं, पार्वती तपस्यार्थम कुत्र अगच्छत। पार्वती तपस्या के लिए कुत्र, अब ये लिखा है कुत्र अगच्छत कहाँ गई, ठीक है। अब कुत्र क्या बताता है? कुत्र का अर्थ होता है कहाँ, और कहाँ जब पूछेंगे तब उत्तर निकल के आएगा स्थान, और स्थान क्या होता है हमारा? अधिकरण होता है, यानी आधार बनता है क्रिया का। भाई जाने का आधार क्या है? अधिकरण। तो अधिकरण के हिसाब से इसमें जो हमारा उत्तर आएगा उसमें क्या आ जाना चाहिए? अधिकरण सप्तमी, सप्तमी विभक्ति लग जानी चाहिए। लेकिन लेकिन अगर उस स्थान के बाद में जाने की क्रिया है, अगर कुत्र गच्छति, कुत्र गच्छतः, कुत्र गच्छन्ति या कुत्र अगच्छत, कहीं पे अगर जाने की बात आ रही है, जाने की बात में आपको पता है कि स्थान बताएंगे और स्थान में अधिकरण कारक होता है, अधिकरण सप्तमी, अधिकरण में सप्तमी विभक्ति लगाई जाती है, यानी कुत्र के स्थान पे जो उत्तर आएगा उसमें सप्तमी विभक्ति लगाइएगा। लेकिन अगर उस स्थान के बाद में अगर गच्छ गम क्रिया आ जाए, गम और गच्छ, ठीक है, गम का ही रूप होता है गच्छ, अगर ये क्रिया आ जाए तब आप उस उत्तर में सप्तमी ना लगा के द्वितीया विभक्ति लगाएंगे। कौन सी लगाएंगे? द्वितीया विभक्ति। अच्छा, द्वितीया विभक्ति क्या कहती है, क्यों लगती है? क्योंकि हमारे पास एक सूत्र होता है जो कहता है गत्यर्थे द्वितीया, यानी जाने के अर्थ में द्वितीया विभक्ति लगाइए। जहां पर जाने का अर्थ बताया जा रहा हो तो जिस स्थान पर जा रहा जा रहा होगा उसमें द्वितीया लगाएंगे।
वन जा रहे हैं तो कहेंगे वनम गच्छति। बोले विद्यालय जा रहे हैं, विद्यालय स्थान होते हुए भी हम कहेंगे विद्यालय में जा रहे हैं तब भी कहेंगे विद्यालय ना कह के कहेंगे विद्यालय गच्छति। तो यहाँ पर भी कुत्र के स्थान पे हम लिखेंगे वो कहाँ गई थी? पार्वती तपस्यार्थम, पार्वती तपस्या के लिए कहाँ गई थी? कहेंगे गौरी शिखर पर गई थी। कहाँ गई थी? गौरी शिखर पर गई थी। तो पर का तो अर्थ निकल रहा है, सप्तमी विभक्ति बोल रही है चिल्ला चिल्ला के लगा दो, लेकिन गत्यर्थी द्वितीय सूत्र ने कहा नहीं, जाने की बात हो रही है, जहां जाया जाएगा उसमें द्वितीय आएगा। तो गौरी शिखर में गौरी शिखरे ना करके उसको लिख दिया गौरी शिखरम। ठीक है, हर एक चीज के पीछे लॉजिक होता है, उस लॉजिक को हमें पकड़ना है, ऐसे मन से नहीं लिख देना है कि कहीं पे आप देखेंगे कि कहीं पे कुत्र के स्थान पे सप्तमी विभक्ति वाला उत्तर आ गया और कहीं पर सप्तमी, कहीं द्वितीय विभक्ति आई, क्यों आई पता होना चाहिए। ठीक है, लिखा है कह शमशाने वसति, कौन शमशान में वास करता है? कौन शमशान में वास करता है? तो कह देखेंगे, कह शब्द क्या कह रहा है? कह जो शब्द है किम शब्द का प्रथमा विभक्ति और वो भी पुल्लिंग में बनता है, एक वचन का रूप होता है। कह कऊ के, तो कह कहाँ आता है? प्रथमा विभक्ति एक वचन में पुल्लिंग के लिए, और स्त्रीलिंग के लिए क्या बनता है? का के काह, तो का के काह पे नहीं जाना है हमें, कह कऊ के पुल्लिंग वाले को पकड़ना है। पुल्लिंग कहाँ पे आया कह शब्द? किम की जब पुल्लिंग रूप में गए तो प्रथमा विभक्ति एक वचन में उसका रूप बना कह, तो हमें जो उत्तर मिलेगा वो क्या बनेगा? उसमें हमें पुल्लिंग में आएगा, भाई कौन शमशान में वास करता है? कहेंगे शिव करते हैं, तो शिव पुल्लिंग हो गए, और शिव के साथ में हमें प्रथमा विभक्ति एक वचन लगा देंगे तो शिव अकारांत है, बालक जैसे इनके रूप बन जाएंगे, तो बालक जैसे बालक कह बन जाता है प्रथमा विभक्ति एक वचन में, वैसे ही शिव बन जाएंगे शिवः, और हमारा ये उत्तर बन जाएगा। विभक्ति देगी आपका उत्तर बिल्कुल सही हुआ, कोई इतनी सी भी गलती आपकी नहीं हो सकती है। ठीक है, अब कहते हैं अगला प्रश्न, शिव निंदाम श्रुत्वा का क्रुद्धा जाता, यानी शिव निंदा, शिव निंदा को सुनकर, शिव की बुराई को सुनकर का यानी कौन। अब का को पकड़िए, का देखिए, का के स्थान पे उत्तर आना है। जैसे अभी हमने बताया था ना कि पुल्लिंग के किम के रूप में जब देखे देखते हैं तो प्रथमा विभक्ति में क्या रूप बनते हैं? कह कौ के। ऐसे ही स्त्रीलिंग में बनता है का के काह प्रथमा विभक्ति में, और एक वचन में ही बनता है का। तो यहां पर किम के स्त्रीलिंग के का शब्द में कौन सी लिंग विभक्ति वचन कौन सा है? स्त्रीलिंग है।
प्रथमा विभक्ति है और एक वचन है, तो हमें करना क्या है, जो उत्तर आएगा, बोले कौन क्रुद्ध हो गई थी, बोले पार्वती। तो पार्वती ठीक है, स्त्रीलिंगवाची शब्द हमारे पास उत्तर में मिल गया। उसमें क्या करना है, प्रथमा विभक्ति एक वचन लगानी है, बोले लगी है, बोले नहीं लगी, कुछ तो किया ही नहीं है, पार्वती तो पार्वती है। तो भाई जो नदी और बालिका, ईकारांत और आकारांत जो स्त्रीलिंग होती है वो अपना रूप प्रथमा विभक्ति एक वचन में नहीं बदलती हैं। जैसे बालिका शब्द हमारा प्रथमा विभक्ति एक वचन में बालिका ही रहेगा, राधा शब्द हमारा राधा ही रहेगा, माला शब्द हमारा माला ही रहेगा, लता शब्द हमारा लता ही रहेगा, शिक्षिका हमारा शिक्षिका ही, विभक्ति है इसमें, भले ही कोई परिवर्तन नहीं दिख रहा है लेकिन विभक्ति है। सूत्र कह रहा है, हम क्या करें उसमें <laughs> है ना। तो सूत्र कहता है कि नहीं होता परिवर्तन तो नहीं होता। और ऐसे ही स्त्रीलिंग वाची शब्द जैसे नदी है, ईकारांत है, प्रथमा विभक्ति एक वचन में कुछ परिवर्तन नहीं होना है तो नहीं होना है, तो नदी नदी है, पार्वती पार्वती है, ठीक है। बुद्धि बुद्धि है, बुद्धि शब्द में एक विसर्ग आ जाता है क्योंकि वो छोटी ई की मात्रा वाला आ जाता है, लेकिन पार्वती में बड़ी ई की मात्रा में नहीं आता, कुछ भी परिवर्तन नहीं होता। आकारांत में नहीं होता है और ईकारांत में परिवर्तन नहीं होता, एक प्रथमा विभक्ति एक वचन में। तो देखिए का के स्थान पे पार्वती को जैसा का तैसा उठा के रख दिया और हमारा उत्तर बन गया, ठीक है। बाकी सब चीजें तो हमें प्रश्न में से ही मिली गई। शिव निंदाम श्रुत्वा पार्वती क्रुद्धा जाता, और नहीं इतनी बड़ी भी नहीं लिखना है, इतने में भी अगर दिक्कत आ रही है तो सीधा सामने पार्वती लिख दीजिए, एक पद में उत्तर हो गया आपका। विभक्ति युक्त अगर पद लिखोगे आप, सही उत्तर लिखोगे तो आप पूरी लाइन में नहीं लिखो तब भी आपका उत्तर सही हो जाएगा, ठीक है। आगे लिखा है वटु रूपेण यानी ब्रह्मचारी के रूप में तपोवनम, तपोवन में कह प्रविशतः, कौन प्रवेश करता है। अब कह शब्द फिर से हमारा कौन सा आया, पुल्लिंग है, प्रथमा विभक्ति है और इसमें एक वचन का रूप कह लिखा हुआ है, ठीक है, एक वचन का रूप लिखा हुआ है इसमें, ठीक है। तो क्या आएगा उत्तर में, उत्तर में पुल्लिंगवाची कोई ना कोई शब्द आएगा कि वटुर के रूप में, ब्रह्मचारी के रूप में तपोवन में कौन प्रवेश करता है, आप कहेंगे शिव करते हैं। तो शिव में हमें प्रथमा विभक्ति एक वचन लगा देनी है, तो शिव अकारांत है तो बालक जैसे इनके रूप बन जाएंगे। तो जैसे बालक हमारा प्रथमा विभक्ति एक वचन में बालक बन जाता है तो शिव बन गए शिवः, और ये हमारा उत्तर हो गया। सिर्फ शिवः लिख दीजिए, आपका उत्तर पूरा वाक्य में लिखना है तो कैसे लिखेंगे, वटुरूपेण तपोवनम शिवः प्राविशत, ये आपका उत्तर हो जाता है, ठीक है, हो गया आपका। अब लिखा है हमारा प्रश्न नंबर चार आता है कि कह या का, यानी कौन या कौन। अब देखिए दोनों का अर्थ कौन ही निकल रहा है, लेकिन कह है पुल्लिंग के लिए और का है स्त्रीलिंग के लिए। कम, इसमें भी, इसका भी अर्थ निकल रहा है किसको। अब इनके अर्थ भी जरा देख लीजिए कि कौन, दोनों का अर्थ निकल रहा है कौन, इन दोनों का, और इन दोनों का भी है कि किसको, कम और काम, किसको, ठीक है, किसके प्रति या किसको कहते हैं, कौन किसको कहता है। अब ये है पुल्लिंग का और ये है स्त्रीलिंग की, ठीक है, ये है पुल्लिंग का और ये है हमारी स्त्रीलिंग की, ठीक है। काम आता है स्त्रीलिंग के लिए, जैसे कम और काम, बालकम बालिकाम, तो कम हमारा पुल्लिंग के लिए लगाया जाता है और कम काम हमारा स्त्रीलिंग के लिए लगाया जाता है। अर्थ निकलता है किसको। और कह हमारा जैसे बालकह होता है तो कह पुल्लिंग के लिए बनता है और बालिका तो का हमारा स्त्रीलिंग के लिए होता है। कौन किसको कहता है ये हमें बताना है कि ये कथन, ये जो कथन है किसने किसको कहे। तो या, यथा जैसे कि वत्से, अच्छा ये जो उत्तर निकलेंगे इनमें भी जरा देख लीजिए, इनमें जो उत्तर आने हैं वो कैसे आने हैं। कह और का में प्रथमा विभक्ति है तो इसके जितने भी जो उत्तर आएंगे उन सभी में प्रथमा विभक्ति लगाइएगा, और कम और काम में जितने भी उत्तर आएंगे वो सभी आपके द्वितीय विभक्ति में आएंगे, क्योंकि ये कह रहा है किसको कहा, तो आप कहेंगे पार्वती को कहा, सखी को कहा, शिव को कहा। अब को का अर्थ आ रहा है तो को लगाने के लिए, को का अर्थ बताने के लिए हमें द्वितीय विभक्ति लगानी पड़ती है, ठीक है। तो प्रथमा विभक्ति जो कह रहा है करता है उसको बताएंगे, जो किसको कह रहा है उसको मैं द्वितीय विभक्ति लगाएंगे। तो जैसे लिखा है वत्से यानी पुत्री, तपः कठिनम भवति, तप कठिन होता है। ऐसा किसने कहा था? कहेंगे माता ने पार्वती को कहा था। अब पार्वती शब्द में माहलंत लग गया। द्वितीय विभक्ति लगाने का सबसे अच्छा तरीका है कि बस माहलंत लगा दीजिए, लग गई द्वितीय विभक्ति। और वो भी लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, एक वचन में ही लगता है ऐसा है बस। द्वितीय विभक्ति एक वचन का ये बहुत अच्छा नियम है कि द्वितीय विभक्ति एक वचन में किसी शब्द को बनाना है तो उसमें आप या तो अनुस्वार लगा दीजिए या फिर माहलंत लगा दीजिए, आपका बन जाएगा, आपका द्वितीय विभक्ति युक्त एक वचन का रूप बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ आप देखेंगे सभी में माहलंत लगाए क्योंकि सभी में द्वितीय विभक्ति लगी हुई है एक वचन का रूप। तो ऐसा किसने कहा था? माता ने कहा था। अब माता में आप कहोगे कहाँ प्रथमा विभक्ति दिख रही है, तो इनका मूल रूप होता है मातृ। क्या होता है? मातृ। और प्रथमा विभक्ति एक वचन में उनका रूप बनता है माता, यानी जो माता पिता भ्राता जो रूप देखते हो, नेता श्रोता, ये कहाँ से आते हैं? प्रथमा विभक्ति एक वचन से आता है। मातृ माता बन जाता है, पितृ पिता बन जाता है, भ्रातृ भ्राता बन जाता है, नेत्र नेता बन जाता है, श्रोत्री श्रोता बन जाता है।
ठीक है, जितने भी ऋकारांत हैं वो री को त्याग कर बड़िया की मात्रा को साथ में ले लेते हैं। ठीक है, तो ये प्रथमा विभक्ति युक्त एक वचन का रूप माता बन गई कि माता पार्वती को कहती हैं ऐसा। अहम तपः एव चरिष्यामि, मैं तप के लिए ही जाऊंगी, मैं तो तप ही करूंगी। ठीक है, तो ऐसा किसने कहा था? पार्वती ने कहा था अम्बाम, अपनी माता को। ठीक है, ठीक है, या तो अम्बाम लिख दीजिए या मातरम भी लिख दीजिए, क्योंकि वहां पर आप संवाद देखेंगे तो उन्होंने कहा था अम्बा, अम्ब यानी माता, माता के लिए उन्होंने अम्ब शब्द का प्रयोग किया था, इसीलिए यहाँ पे अम्बाम लिख दिया, नहीं तो हम मातरम शब्द भी लिख सकते हैं कि माता को, मातृ शब्द का द्वितीय विभक्ति का एक वचन का रूप बनता है मातरम, आप मातरम शब्द भी लिख सकते हैं यानी माता को। अम्बाम क्यों कहा? क्योंकि वहां पर उस संवाद में पार्वती ने अपनी माता को संबोधित करते हुए कहा था अम्ब। ठीक है, अब कहते हैं तो किसने कहा किसको? पार्वती ने अम्बाम। मनस्वी कदापि धैर्यम ना परित्यजति, मनस्वी जो होते हैं वो कभी भी धैर्य को नहीं त्यागते हैं, ऐसा किसने किसको कहा था? पार्वती ने सखीम को। अब देखिए इसमें सभी प्रथमा विभक्ति एक वचन लग रहा है, तो पार्वती पार्वती जैसी की जैसी है, पार्वती जैसी है, विजया जैसी की तैसी है, लेकिन शिव अकारांत पुल्लिंग में देखिए, पुल्लिंग में विसर्ग लग गया, पुल्लिंग में परिवर्तन हो जाता है, स्त्रीलिंग के प्रथमा विभक्ति एक वचन में परिवर्तन नहीं होता है। तो पार ईकारांत है, बनी है जैसी की तैसी, जैसी की तैसी। ठीक है, यहाँ देखा तो किसने किसको कहा था? पार्वती ने सखी को कहा था, तो सखी में माहलंत लगा दिया, द्वितीय विभक्ति लग गई। अपर्णा इति नामना त्वं प्रथिता, अपर्णा इस नाम के द्वारा तुम प्रसिद्ध हुई, ऐसा किसने बोला? विजया ने पार्वती को कहा, तो विजया में प्रथमा विभक्ति, पार्वती में द्वितीय विभक्ति। ठीक है, जिसका अर्थ निकल गया विजया ने पार्वती को, क्योंकि प्रथमा विभक्ति का चिन्ह होता है ने और द्वितीय विभक्ति का चिन्ह होता है को। तो हम बताएंगे कि किसने, तो बोले पार्वती ने, ने का बताना इसलिए प्रथमा लगा रहे हैं। बोले किसको कहा? बोले शिव को कहा, पार्वती को कहा, माता को कहा। तो कहते हैं द्वितीया का चिन्ह क्या होता है? को, तो को हम लगाने के लिए द्वितीय विभक्ति लगा रहे हैं। पार्वती प्रीतो अस्मि तव संकल्पेन, मैं प्रसन्न हो गया हूं तुम्हारे संकल्प से, तुम्हारी तपस्या से, तुम्हारे दृढ़ निश्चय से। तो ऐसा किसने किसको कहा था? शिव ने पार्वती को। तो ने का बताने के लिए शिव में प्रथमा विभक्ति लगाई, शिव, पार्वती में द्वितीय लगा दी तो पार्वती बन गया। शरीरम आद्य खलु धर्म साधना, पहला शरीर ही क्या होता है? शरीर सबसे पहली धर्म साधना होती है, ऐसा किसने बोला था? शिव ने पार्वती को कहा था। तो शिव पार्वती, शिव में प्रथमा विभक्ति, पार्वती में द्वितीय विभक्ति। अहम तब मैं तुम्हारी कृत दासो अस्मि, मैं तुम्हारे द्वारा जीता हुआ दास हो गया हूं, ऐसा किसने कहा था? शिव ने पार्वती को कहा, तो शिव पार्वती।
समझ में आ गया? कह कम प्रति जो हम उत्तर बनाते हैं उनमें भी विभक्तियों का याद ध्यान रखना बहुत जरूरी है, क्योंकि बिना उसके आपके उत्तरों को लिखिए। प्रश्नानाम शब्द देख लीजिए, उसमें षष्ठी विभक्ति है। हर एक शब्द में विभक्ति पहचाना कीजिए। विभक्ति पहचानने से क्या होता है कि फिर हमारे रिदम में वो चीज आ जाती है, तो उसको देखते से ही आप अर्थ सही निकाल लेते हैं। यानी प्रश्नों के काकी के का अर्थ निकलेगा, नाम लिखा है, नाम नाम कहाँ आता है, षष्ठी विभक्ति बहुवचन में। अच्छा, हम बोलते बार बार क्यों है ये चीज कि षष्ठी विभक्ति बहुवचन, सप्तमी विभक्ति, ये इसलिए बोलते हैं कि जिससे आप सुनेंगे और बार बार जब याद आएगी चीज तो आप फिर कहीं पर भी आपको वो शब्द दिखेगा तो आप कहेंगे अरे यहाँ पे तो मैम कहते हैं षष्ठी विभक्ति बहुवचन, यानी काकी के का अर्थ निकलता है। तो ऐसे आपको याद होने लगेंगे, है ना। तो कह रहे हैं प्रश्नों के उत्तरों को लिखिए। अब लिखा हुआ है पार्वती क्रुद्धा सती किम अवदत, यानी पार्वती क्रोधित होती हुई। क्रुद्धा सती का अर्थ क्या हुआ? क्रोधित होती हुई, क्रोधित होती हुई किम अवदत, क्या कहती है? पार्वती जब क्रोधित हो जाती हैं तो वो क्या कहती हैं? तो हम किम शब्द को हटाएंगे पहले। जब हम उत्तर लिखेंगे तो उसमें हम क्या लिखेंगे कि पार्वती क्रुद्धा सती अवदत, यानी क्रोधित होती हुई कहती है। ठीक है, तो हमने किम हटाया। उसके बाद मैं अगर बोलने की या कहने की कभी भी आपके सामने ऐसे प्रश्न आए तो आप क्या कीजिएगा कि पहला जो वाक्य है वाक्य तो आपका यहीं से मिल जाएगा कि उसने ऐसा कहा, तो पूरा हमने जो वाक्य है ऊपर प्रश्न से ही ले लीजिए, प्रश्नवाचक शब्द सिर्फ हटा दीजिए और डैश लगा दीजिए ऐसे, और कॉमा लगा के शुरू कर दीजिए। ठीक है, उत्तर जो भी कहा हो, जो भी बताया हो, इस प्रकार के उत्तर हम ऐसे लिखते हैं। तो हम कहेंगे पार्वती क्रुद्धा सती अवदत, अरे वाचाल अपसर, यानी दूर हट जाओ, जगती न को अपि शिवस्य यथार्थ स्वरूप जानापि। ये कहते हैं कि जगत में नहीं है कोई ऐसा, कोई ऐसा नहीं, कोई भी ऐसा नहीं है, को अपि यानी कोई भी न नहीं है ऐसा जो शिव के यथार्थ स्वरूप को नहीं जानाती। जगत में ऐसा कोई नहीं है जो शिव के यथार्थ स्वरूप को नहीं जानता हो। इस प्रकार से ये आपका उत्तर हो जाता है। आगे लिखा है कह पाप भाग भवती, कौन पाप का भागी होता है? जो कहते हैं, अब कौन की जगह पे वो बताती हैं कि यह यानी जो, जो को क्या हिंदी में जो कहते हैं उसी को संस्कृत में कहते हैं यह, यानी यह शिवस्य, जो शिव की निंदा करोति, जो निंदा करता है, यह और जो, और का यहां से पहले अर्थ निकलेगा, और जो शृणोति और जो सुनता है, सह पाप भाग भवति, वो पाप का भागी होता है, वह पाप का भागी होता है। तो हम क्या लिखेंगे उत्तर में? यह यानी जो शिवस्य निंदा करोति, जो शिव की, अब शिव में काकी के का अर्थ लगाना है इसलिए षष्ठी विभक्ति का एक वचन लगाया क्योंकि शिव एक है।
जो शिव की निंदा करता है, निंदा करोति, जो निंदा करता है, यह च और जो शृणोति सुनता है, सह यानी वह पाप भाग भवती, वह पाप का भागी हो जाता है। ऐसा किसने कहा था? पार्वती ने कहा था। पार्वती किम कर तुम एक छक, कहती है कि पार्वती क्या करने की इच्छा कर रही थी, क्या करने की इच्छा कर रही थी। अब यहाँ पे लिखा है किम यानी क्या, प्रथमा विभक्ति, तो उत्तर हमारा आएगा पार्वती तपः कर तुम एक तप करने की इच्छा कर रही थी। तो बस यहाँ पे हमें कुछ नहीं करना है, किम के स्थान पे तप को लिख देना है। अब आप कहेंगे किम में तो नपुंसक लिंग है तो तपम क्यों नहीं लिखा है? क्योंकि जो हमारा तप जो शब्द है वो अकारांत है, पुल्लिंगवाची शब्द में आता है। इसीलिए भले ही प्रश्न में, जैसे कई बार क्या होता है, अब हम जैसे प्रश्न पूछ रहे हैं हमें नहीं उत्तर पता कि प्रश्न हमारा जो हमारा उत्तर आएगा वो स्त्रीलिंग में आएगा, पुल्लिंग में आएगा, नपुंसक लिंग में आएगा। कभी आप देखिए जैसे आप कोई भी अचानक कोई प्रश्न करते हैं तो आपको क्या पता है क्या वो उत्तर क्या आने वाला है? नहीं होगा ना। तब इस परिस्थिति में ऐसे प्रश्नों में किम इसीलिए लगा दिया जाता है कि हमें नहीं है पता कि पार्वती क्या करना चाह रही थी, जाना चाह रही थी, खेलना चाह रही थी, बोलना चाह रही थी या क्या करना चाह रही थी, नहीं पता। इसीलिए तो अब ऐसे शब्दों में हम क्या करते हैं, बोले ऐसी परिस्थिति में जो किम, किम जो होता है, देखिए पुल्लिंग के लिए तो किस प्रकार से बन जाता है, ये जो किम होता है इसके के इसका अर्थ क्या होता है, क्या या कौन, ठीक है, इसका अर्थ क्या होता है, क्या या कौन। अब जब उत्तर हमारा किसमें आना हो, पुल्लिंग में आना हो, तब तो देखिए वो कह लगा देते हैं जिसका अर्थ कौन निकलता है। जब स्त्रीलिंग में आना हो तो का लगा देते हैं और नपुंसक लिंग में आना हो तो किम लगाना हो। लेकिन कई बार आपको नहीं है पता कि उत्तर क्या आना है, ये सच में ही आपके सामने एक बड़ा प्रश्न हो कि नहीं है पता कि इसका क्या उत्तर आना है, तब हम कह और का ना लगा के इस परिस्थिति में किम आ जाता है कि पार्वती क्या करना चाह रही थी। तब आप कहेंगे कि पार्वती तप करना चाह रही थी, तो तप, हाँ विभक्ति जरूर अब हम इससे पहचान लेंगे कि भाई किम हमारा प्रथमा विभक्ति में है तो हमारा जो उत्तर आएगा तप, उसको भी हम प्रथमा विभक्ति एक वचन में ही लगा देंगे, क्योंकि इसमें हमारी विभक्ति भी कौन सी है, प्रथमा है, और हमारा वचन भी इसमें एक वचन है, ठीक है। इसीलिए जब हम उत्तर बनाएंगे तो प्रथमा विभक्ति एक वचन वाला तप हमारा तपः बन जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से ये हमारा उत्तर होता है। किम के स्थान पे तप लिख दिया, तपः। तपः क्यों लिखा? क्योंकि विभक्ति लगानी पड़ती है, शब्द में नहीं देते। आगे लिखा है पार्वती कया साकम, यानी पार्वती किसके साथ में गौरी शंकरम गच्छति, गौरी शंकर को गई थी। गौरी शंकर, अब यहाँ पे को का अर्थ आ रहा है यहाँ पे, जबकि अर्थ अगर हम हिंदी में जब करते हैं तो हम कहेंगे पार्वती किसके साथ में गौरी शंकर पर्वत पर गई थी, तो पर का अर्थ आना चाहिए। पर के हिसाब से यहाँ तो गौरी गौरी शिखरे लिखना चाहिए, गौरी शंकर सॉरी कह रहे शिखर, गौरी शिखरे आना चाहिए यहाँ पर। लेकिन यहाँ पर क्या आ रहा है, गौरी शिखरम, गौरी के शिखर पर, गौरी शिखर एक पर्वत है, वहां पर जा रही थी। तो इधर तो क्या आना चाहिए था, बोले यहाँ पे तो अंकी बिंदी आ गई, यानी यहाँ तो द्वितीय विभक्ति लग गई, जबकि सप्तमी विभक्ति आनी चाहिए। तो हमने कल आपको एक बताया था कि गत्यर्थे सूत्र होता है, गत्यर्थे द्वितीय, यानी जाने के अर्थ में द्वितीय विभक्ति लगाएंगे, ठीक है। तो कहते हैं कि जहां पर भी जाने की बात बात हो रही हो कि कहीं पे जाना जाया जा रहा हो, ये विद्यालय जा रहे हैं, वन जा रहे हैं, पर्वत पर जा रहे हैं, तो पर होते हुए भी वहां पर हम जाने का अर्थ कहता है कि गम धातु के योग में गम, और गम का ही रूप क्या होता है, गच्छ, ठीक है। तो वहां पर जाने की बात में जहां पे जाया जा रहा होगा उसमें द्वितीय विभक्ति लगाई जाएगी, भले ही सप्तमी का भाव आ रहा हो फिर भी, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ये चीज इसलिए बताई क्योंकि अर्थ निकल रहा है कि गौरी शंकर पर गई है ना, पर जाती है। अब क्योंकि गच्छति कह रहे हैं तो हम जाती है बोलेंगे कि पार्वती किसके साथ में गौरी शंकर पर्वत पर जाती है। अब हमने बोल रहे हैं गौरी शंकर पर्वत पर, लेकिन यहाँ लिखा है अंकी बिंदी लगा के द्वितीय, तो आपके मन में ये कंफ्यूजन आ सकती है कि मैम आप पर बोल रहे हो और यहाँ पे विभक्ति आपकी द्वितीय लगी है, तो क्यों लगी है वो हमने इसलिए बता दिया आपको, ठीक है। तो किसके साथ, अब ये कया शब्द लिखा है, अब इसमें इन्हें पता है इसलिए इन्होंने कया कह दिया, और कया हमारा कहाँ आता है, किम के स्त्रीलिंग रूपों में जब आप जाएंगे तो उसके तृतीया विभक्ति और एक वचन के रूप में, एक वचन के रूप में आपका ये कया शब्द बनता है। किम शब्द का स्त्रीलिंगवाची में तृतीया विभक्ति एक वचन का रूप हमारा कया बन जाता है। तो अब हमारा जो उत्तर आएगा वो कैसा आएगा, बोले किसके साथ गई थी, बोले सखी के साथ में। तो हमारा सखी जो शब्द है बड़ी ई की मात्रा वाला, वो भी कैसा बन जाएगा, तृतीया विभक्ति एक वचन में सख्या बन जाएगा। क्या बन जाएगा, सख्या। अच्छा, स्व शब्द इसलिए लगा दिया क्योंकि वे अपनी सखी के साथ गई थी, किसी दूसरे की सखी के साथ नहीं गई थी, इसलिए क्या कहा, स्व सख्या। सखी शब्द में तृतीया विभक्ति एक वचन का रूप बन गया हमारा सख्या, ठीक है। बड़ी की मात्रा का लोप हो गया और यहाँ पे या आ गया, जैसे बालिका या हो जाता है, हो जाता है, बालिका का बड़े आ की मात्रा हट जाती है और इस प्रकार से बालिकया बनता है। तो ऐसे ही हमारा ये बन गया सख्या, ठीक है। तो सख्या लिख दिया हमने, और बोली किसकी सखी के साथ, अपनी सखी के साथ, इसलिए सख्या शब्द में स्व भी लगा दिया। और बस हमारा लीजिए स्वसख्या अपनी सखी। अच्छा, अब नाम भी लिखना है तो विजया या लिख दिया, क्योंकि विजया शब्द कैसा है, विजया जो शब्द है वो कैसा है? आकारांत बालिका जैसा है। कैसा रूप है इसका? बालिका जैसा। अब जैसे बालिका तृतीया विभक्ति एक वचन में रूप क्या बनता है? बालिकया, बड़े आ की मात्रा लोप हो जाती है और या आ जाता है यहाँ पे, तो बालिका। तो ऐसे ही विजया का क्या हुआ? या गाया हुआ और बड़े आ का की मात्रा के साथ में या लगा दिया, तो विज या, तो हमारा उत्तर बन गया। स्वसख्या अपनी सखी विजयया साकम गौरी शंकरम गच्छति, हो गया। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं। अब तो ये तो बहुत सरल भी आ गया ये वाला तो, कि मंजूषातः पदानि चित्वा, मंजूषा से ये जो मंजूषा दिए दी हुई है, पदानि चित्वा पदों को चुनकर समानार्थक पदानि लिखत, समानार्थक पदों को लिखिए। मंजूषा से पदों को चुनकर उनके सामने जो दिए हुए पद हैं उनके सामने क्या करना है, उनके समानार्थक लिखना है। जैसे शिलायाम, शिला का अर्थ क्या होता है? पत्थर। शिला का अर्थ क्या होता है? पत्थर या चट्टान। तो उसका समानार्थक कौन बनना है? माता बन रही है, मौन बन रही है, प्रस्तर बनना है, जंतु बना है, नयानी बना हुआ है। तो कहेंगे यहाँ पे प्रस्तरे, प्रस्तर, प्रस्तर, शिला, ये सब पाषाण, इनका अर्थ क्या होता है? पत्थर होता है। पाषाण, प्रस्तर, शिला, ये एक ही बात होती है। तो कहेंगे शिलायाम और शिला। अब देखिए यहाँ पर भी देखिए कितनी सही विभक्तियां चल रही हैं। जो शिलायाम शब्द में देखिए सप्तमी विभक्ति लगी है, तो प्रस्तर शब्द में भी उन्होंने समानार्थक में भी सप्तमी विभक्ति लगा दी, यानी समानार्थक बनेंगे तब भी वो समान विभक्ति। क्योंकि देखिए विभक्ति में क्यों ऐसा करते हैं, क्योंकि विभक्ति में हर एक का अर्थ छुपा हुआ होता है। जैसे कहा है शिला में या शिला पर, तो अब हमें जो पत्थर ढूंढेंगे उस पर भी पर लगा हुआ होना चाहिए कि शिला पर या पत्थर पर, एक ही बात है। तो पत्थर में भी पर का अर्थ लगाना, इसलिए यहाँ पे उन्होंने समानार्थक में भी सप्तमी विभक्ति लगा के दी। तो प्रस्तरे। ऐसे ही देखिए पशुवह, पशु शब्द का बहुवचन का रूप बन जाता है हमारा पशुवह, है ना, जैसे भानु बन जाता है भानुवह। तो देखिए वहां पे जंतु शब्द में भी जंतवह बहुवचन का रूप लिखा, प्रथमा विभक्ति बहुवचन लगाए। अंबा, अंबा शब्द में हमारी कौन सा है? बोले प्रथमा विभक्ति एक वचन, तो माता में भी प्रथमा विभक्ति एक वचन। नेत्राणी तो कहेंगे नए नानी, नए यानी नहीं होगा, नए नानी होगा, नया नानी। तो नेत्राणी, नेत्रम नेत्रे नेत्राणी, बोले फलम फले फलानी जैसा, तो देखिए नयनम नयने नयनानी, यहाँ पर भी बहुवचन। तूष्णीम यानी चुप, तूष, तूष्णीम का अर्थ देखिए वहां पर भी तूष्णीम माहलंत के साथ, तो मौनम, मौन भी शब्द हमारा माहलंत के साथ में नपुंसकलिंग रूप में आ गया। ठीक है, तो ये हो गए हमारे समानार्थक पद। शिलायाम का अर्थ हुआ शिला पर, तो पत्थर पर।
पशवः यानी बहुवचन के रूप में जंतु, तो जंतु और पशु समानार्थक होते हैं। अम्बा, माता, माँ एक ही बात होती है। नेत्राणी चक्षु भी कहते हैं, चक्षु और या हमारे नयनानी, ठीक है। तूष्णीम का अर्थ हुआ चुप रहना और उसका समानार्थक मौन बन गया। अब लिखा है उदाहरणानुसार पद रचनाम कुरुत। अब ये उदाहरण के अनुसार आपको पद की रचना करनी है। अब हमने जैसे कि आपको ये बताया था लास्ट वीडियो में जब हमने अभ्यास करवाए थे तो ये चीज हमने आपको सिखाई थी। अच्छा, ये इसके लिए हमें थोड़ा सा धातु रूप की तरफ चलना पड़ेगा। कैसे? ये हम आपको लिख देते हैं लट लकार और ये लिख देते हैं हम आपको लंग लकार की, ठीक है। दोनों तरह की धातुएं लिख देते हैं, यहाँ यहाँ लिख देते हैं थोड़ा सा, ठीक है, यहाँ सही आ जाएगा। लट लकार यानी वर्तमान काल और ये हो गया हमारा लंग लकार हो गया हमारा भूतकाल, ठीक है। अब देखते हैं, अब हम एक पठ धातु ले लेते हैं। तो हम प्रथम पुरुष, प्रथम पुरुष, फिर एक वचन दो वचन नहीं आ पाएगा, थोड़ा सा नीचे ले लेते हैं। ये हो गया आपका प्रथम पुरुष, ये हो गई मध्यम पुरुष, मध्यम पुरुष के लिए क्रियाएं इस वाली लाइन की लगाई जाती हैं। और फिर हो गया हमारा उत्तम पुरुष, तो उत्तम पुरुष की क्रियाएं हमारी उत्तम पुरुष के लिए क्रियाएं यहां से लगाई जाती हैं। अब यहां देखे लेते हैं ये क्या है आपका एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। थोड़ी सी साधारण सी चीज है, अभी समझ में आ जाएगी दो मिनट में, है ना। लेकिन समझना इसलिए जरूरी है कि अगर समझा नहीं तो हमें रटने से कोई फायदा नहीं है। रटने से कितना सारा रटोगे, जैसे गणित होता है ना, मैथ होता है, वो रटा नहीं जाता, उसको समझा जाता है। तो संस्कृत भी ये समझने ही की चीज़ है, रटने की चीज़ नहीं है। विषय तो कोई भी हो, हम यही कहते हैं उनको समझ के पढ़ोगे तो वो अच्छे समझदार बन जाओगे, रटोगे तो रट्टू तोता रह जाओगे, कुछ नहीं होगा, भूल जाओगे। <laughs> बिल्कुल यार सही बात कर रहे हैं आपसे। अब लिखा है जैसे हम पठ धातु में हमने आपको बताया था लट लकार में जब धातुओं के रूप बनाए जाते हैं, प्रथम पुरुष के लिए रूप बना हो, क्या है, बालक पढ़ता है, बालिका पढ़ती है, दो बालक पढ़ते हैं, बहुत सारे पढ़ते हैं, तब प्रथम पुरुष की क्रियाएं लगाई जाती हैं और उस धातु रूप में कुछ प्रत्यय जोड़े जाते हैं। वो कौन से प्रत्यय होते हैं? ती, तह और अंति। तो धातु तो हमारी पठ ही रही, लेकिन एक जगह वो बन गई पठती। एक के लिए कोई भी जब काम करने वाला एक होगा तब हम लगाएंगे पठती, काम करने वाले दो होंगे तो लगाएंगे पठतः, और हमारे काम करने वाले बहुत सारे होंगे तो लगाएंगे पठंती। फिर कहा पठसी, यानी अब तुम पढ़ रहे होगे तो कहेंगे पठसी, तुम्हारे साथ में एक और बैठा होगा तो हो जाएगा पठतः, है ना। युवाम पठतः और यूयम पठथ, और तुम सब पढ़ रहे होगे तो पठत हो जाएगा। अब यहाँ पे कहते हैं मैं पढ़ रहा हुआ हूँगा, मैं पढ़ रहा हूँ तो पठामी, हम दोनों पढ़ रहे हैं पठावह, और कहेंगे हम सब पढ़ रहे हैं तो हो जाएगा पठामह, हम सब पढ़ रहे हैं। ठीक है, अब ये हमारी कैसी हो गई, ये वर्तमान काल की हो गई। भूतकाल में क्या होता है, अब इसको हम थोड़ा शॉर्ट में लिख दें, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष। ठीक है, समझ में आ रहा है। ये हमारा हो गया एक वचन, ये हमारे हो गए द्विवचन के लिए, और यहाँ हो गई बहुवचन के लिए क्रियाएं। ठीक है, दोनों का एक दूसरे से संबंध है, अभी इसीलिए हम आपको ये बता रहे हैं। अब यहाँ पर क्या लगाया जाता है भूतकाल की धातुओं में, प्रथम पुरुष में त, ताम और न। अब त ताम नाम कैसे लगता है, बोले पठ धातु में लग जाता है तो हो जाता है पठत, पठताम और पठन। अब बोले सिर्फ क्या यही लगता है, बोले नहीं, यहाँ पर हमारे पास क्या लगता है, बोले यहाँ पर भूतकाल में आ और हर एक के आगे लग जाता है। यही एक पहचान होती है, क्योंकि नहीं तो लंग लकार की अगर आप रूप देखेंगे तो बहुत कुछ लोट लकार के आपको नौ में से कम से कम पांच, चार या पांच, तीन हटा दीजिए, दो या तीन हटा दीजिए, बाकी के सब लोट लकार के लंग लकार जैसे ही बनते हैं। बस अंतर इतना होता है कि इसमें आ लगा हुआ होता है और उसमें आ नहीं लगाया जाता है। ठीक है, अब मध्यम मध्यम पुरुष के लिए क्या बनता है, बोले अह, तो बोले सिर्फ पठ बन जाता है हमारा पठह, और अ आगे लगता ही है अपठह, अपठताम, अपठतम, और ये बन जाएगा हमारा अपठत। अब बोले यहाँ पे भी था, बोले एक यहाँ ता पूरा होता है, इधर आधा ता होता है, ये अंतर होता है। मध्यम पुरुष और जो बहुवचन के लिए ता लगाया जाता है अंत में वो पूरा होता है। उत्तम पुरुष के लिए क्या जोड़ते हैं, कहते हैं अम, तो ये हो जाएगा पठम, आव तो कहेंगे पठाव, और कहेंगे आम तो कहेंगे पठाम, अपठाम। ठीक है, अब ये तो आपको समझ में आ गया कि ये हमारी एक वचन के लिए, द्विवचन के लिए, बहुवचन के लिए, और ये वाले हमारी। अब यहाँ पर ये जो हमारी वर्तमान काल की क्रियाएं हैं, इनके साथ में अगर कभी, वैसे इनका अर्थ क्या निकल रहा है, पढ़ता है, दो पढ़ते हैं और बहुत सारे बालक पढ़ते हैं, तुम पढ़ते हो, तुम सब पढ़ रहे, तुम दोनों पढ़ रहे हो, पढ़ते हो या पढ़ रहे हो या तुम सब पढ़ रहे हो। ठीक है, मैं पढ़ता हूँ, हम दोनों पढ़ते हैं, हम सब पढ़ते हैं। लेकिन इन अगर धातुओं के पीछे अभी इसमें लगा दिया जाए, एक हमारा शब्द होता है अव्यय होता है स्म, क्या होता है स्म, अगर इन्हीं के साथ में स्म लगा दिया जाए तो ये ही हमारा भूतकाल का के लिए एक वचन बन जाता है।
ये अपना वर्तमान काल का रूप त्याग करके ये ही भूतकाल की, मतलब ये इसका ही विकल्प बन जाता है। चाहे अपठत लिख दीजिए यानी पढ़ता था या पढ़ा था, या फिर लिख दीजिए पठति स्म, एक ही बात हो जाएगी, ये दोनों समान हो जाएंगे। तो अर्थात इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे अगर हमें भूतकाल की क्रिया लगानी है, ठीक है, भूतकाल की क्रिया अकेला पढ़ पठती है तो इसका अर्थ है पढ़ता है, और अपठत का अर्थ हो जाएगा पढ़ता था। लेकिन इसमें इसमें लगा दिया तो इसका भी अर्थ है पढ़ता था, और अब इसका भी अर्थ हो जाएगा पढ़ता था। तो अब हमें करना क्या है, बोले ये जो धातुएं हैं ये यही कह रही हैं कि इधर इन्होंने वर्तमान काल की क्रिया में इसम लगा दिया है, तो वसति इसम और ती और इसम कहाँ आता है, प्रथम पुरुष के एक वचन में। तो हमें अब इसको भूतकाल की क्रिया में बताना है कि भूतकाल में प्रथम पुरुष एक वचन में क्या बनता है, तो आप कहेंगे वहां पर तो अपठत बनता है। तो पठति इसम की जगह पे, ये वसति इसम की जगह पे हमने लिख दिया अवसत। क्या लगा दिया, अवसत। प्रथम पुरुष एक वचन की ती के स्थान पे त हमने लगा दिया और आगे आ लगा दिया। इसमें हटा तो हमें भूतकाल के रूप में बना देना है उसको। अब यह ऐसे ही लिखा है पश्यति स्म, तो क्या करेंगे, बोले स्म हटाएंगे, पश्य अकेला लिखेंगे, आगे आ लगा देंगे, और ये ती हमारा कहाँ आता है, प्रथम पुरुष एक वचन में, तो प्रथम पुरुष एक वचन का त लगा देंगे तो हो जाएगा अपश्यत। तपति स्म तो अतपत, ये ती हट जाएगा, सभी में से ती हट जाएगा, ये ती हटा दिया, स्म हटा दिया, हटा दिया सब में से, सभी में आ लगा दिया तो भूतकाल बनने वाला है ये, ठीक है। सभी में आ लगा दिया और उसके बाद ती के स्थान पे त लगा दिया, आधा आधा त लगा दी थी तो बन गया अपश्यत, अतपत, अचिंत्यत, अवदत और ये हो जाएगा अगच्छत, ठीक है। बस ये इतना करना है कि पठती की जगह पे अपठत कर देना है, अपठ पठती स्म की जगह पे अपठत। अब यहाँ पर हमने अब ये सारी चीजें इतनी क्यों लिखी, क्योंकि यही इस प्रकार से भी पूछी जा सकती थी कि पठतः स्म लिखा हुआ होता तब आप उसकी जगह पे अपठताम लिख देते, क्योंकि प्रथम पुरुष द्विवचन में ही ये वर्तमान काल स्म लगने से भूतकाल का प्रथम पुरुष का द्विवचन बन गया। ऐसे ही कहें पठंती स्म तो आ जाता अपठन, ठीक है। पठसी स्म तो ये हो जाता यहाँ पे उसका एक विकल्प बन जाता अपठः। पठतः स्म तो पठताम, अपठतम। फिर कहें पठत पठत इसम तो बन जाता अपठत। ठीक है, इसमें लग जाने से ये एक दूसरे के क्या बन जाएंगे, समानार्थक बन जाएंगे, एक ही जैसा अर्थ बताने वाले बन जाएंगे। नहीं तो इसमें है लगाया जाता है, पढ़ता है, दो पढ़ते हैं, बहुत सारे पढ़ते हैं, और इसमें था थी थे, पढ़ता था, दो पढ़ते थे, बहुत सारे पढ़ते थे, तो ये अंतर हो जाता है। लेकिन इसमें लग जाने से दोनों का ही रूप समान हो जाता है, भूतकाल में भी क्रियाएं पहुंच जाती हैं। ठीक है, तो यहाँ पर क्या किया हम हमने हमने प्रथम पुरुष एक वचन की ये जो क्रिया थी, प्रथम पुरुष एक वचन की क्रिया को प्रथम पुरुष एक वचन में ही बदल दिया। क्यों? क्योंकि और, और वो भी लंग लकार में ही, क्योंकि ये जो स्म शब्द है इसने इसको लंग लकार वाला बना दिया। ठीक है, तो इस प्रकार से ये हो गया। अब अच्छा, इसका जो अगला प्रश्न है उसमें उल्टा करना है। अब यहाँ लिखा है अलिखत, अकथयत, अनयत, अपठत, अधावत और अहसत। अब यहां पर हम पहचानेंगे क्या है ये, कहेंगे लंग लकार की, लंग लकार की ये प्रथम पुरुष एक वचन है, प्रथम पुरुष एक वचन की ये क्रिया लगी हुई है। ठीक है, तो हमें क्या करना है, बोले इसका अर्थ बदलना नहीं चाहिए, लंग लकार थाथी थे का अर्थ बता रहा है तो थाथी थे का ही बताना चाहिए, लेकिन इसका समान रूप लिखना है। तो कैसे लिखेंगे, कहेंगे अलिखत में हम क्या करेंगे, इसी को लट लकार वाली लिखती में बना लेंगे। अच्छा, एक प्रथम पुरुष एक वचन का ही रूप क्यों लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पर भी प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है। तो लिखत की जगह हो जाएगा लिखती, और इसको भूतकाल में बनाने के लिए लगा देंगे इसम। फिर कहेंगे कथ बन जाएगा हमारा कथ य, और त के स्थान पे लगा देंगे ती, आ हटा देंगे सभी में से। देखिए बिल्कुल सरल है, क्या करना है, आ को हटाते जाइए, बोले हटा देंगे, क्या दिक्कत है उसमें, कोई परेशानी है नहीं, आ हटा देंगे सभी में। ठीक है, इसमें वाली ही इसी के जैसी क्रिया बनानी है तो त की जगह पे हो जाएगा हर जगह ती, क्या हो जाएगा, ता के स्थान पे बना दीजिए ती। ठीक है, धावत की जगह धावती, हसत की जगह हसती, और हमारा कथ की जगह कथ की जगह कथयति, और सब में लगा देंगे इसम। तो बस बन गया इसका ही समान रूप, सभी में इसमें लगा देंगे। ठीक है, बस ये तो करना ही था, मतलब समान रूप बनाने थे। अच्छा, हमने विभक्तियों का सॉरी हमने आपको पुरुष और वचन का क्यों बताया, वो इसलिए कि यहाँ पे तो चलिए अभी इन्होंने कथयत कह दिया, लेकिन कभी आपके सामने अगर लिखा हुआ हो अकथ, अकथयताम, अगर यहाँ पे अकथयताम लिखा हुआ होता और इसी को भूतकाल में बदलना होता तब हम क्या करते, तब हमें तब भी तो वचन फिर पहचानना पड़ता ना इसमें, क्या कैसे पहचानते, आप कहते कथय धातु में, कथय शब्द में कथ धातु होती, बोले कथय में इनने क्या लगा है, इसकी हमें पुरुष वचन पहचानती तो हम कहते ये प्रथम ताम कहाँ आता है, लंग लकार में, त ताम न, प्रथम पुरुष द्विवचन में आता है। ये कहाँ आता है, प्रथम पुरुष द्विवचन में। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, वर्तमान काल का भी लट लकार का भी प्रथम पुरुष का द्विवचन का रूप लगाएंगे। तो ती के बाद क्या आता है द्विवचन के लिए, तह, तो ये यहाँ पे हो जाएगा तह, और ये हमारा अ हट रहा है, यानी भूतकाल की ही बात करनी है तो इसमें लगा देंगे। लट लकार की क्रियाओं में अगर इसमें लगा दिया जाए तो वो हमारी कैसी हो जाती है, लंग लकार की बन जाती है। ठीक है, ये हमें अब जैसे मान लीजिए मध्यम पुरुष की अगर क्रिया लिखी होती, लिए लिखा हुआ होता अपठः, क्या लिखा हुआ होता, अपठः, और तब हम इसको पहचानते कि इसी को, इसी का भूतकाल का रूप बनाना है, तो क्या करते, मूल धातु पठ उठाते, फिर इसमें जो पुरुष वचन है वही पुरुष वचन वहां बना देते। अपठः हमारा मध्यम पुरुष और एक वचन की क्रिया बनती है अपठः, तो यहाँ पर भी लट लकार में हम मध्यम पुरुष एक वचन की इसमें क्रिया लगा देते। तो मध्यम पुरुष एक वचन में क्रिया में क्या लगता है हमारा, ती तह अंति सी थह था, तो पहला क्या आता है एक वचन का, सी, तो ये हो जाएगा पठसी। और लेकिन बनाना है इसको भले ही लट लकार की क्रियाओं में है, लेकिन इसको भूतकाल का ही बनाना है तो इसमें लगा देंगे, तो बन जाएगा पठसी इसमें। इसलिए हमने ये आपको ये अभी चार्ट समझाया था। तो इस प्रकार से हमारा बन गया कथयति स्म, नयति स्म, पठति स्म, धावति स्म और हसति स्म। इस प्रकार से ये होता है आपका पाठ समाप्त अभ्यास कार्यों के साथ में संकल्प सिद्धिदायक, यानी संकल्प दृढ़ जो संकल्प होता है, दृढ़ निश्चय होता है, वो हमारे किसी भी सफलता को प्राप्त कर, कराने वाला होता है। तो इस तरह से ये पाठ समाप्त होता है और ये सारे वीडियोस आपको हमारी वेबसाइट पे भी मिल जाएंगे, यूट्यूब के साथ साथ में आपको वेबसाइट पे जाने के लिए गूगल टैब पे जाना पड़ेगा, लिखिए Magnet Brains dot com, enter करते हैं आपके सामने वेबसाइट पेज आ जाएगा। यहाँ पे आपको थोड़ी थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, क्लासेस दिखने लगेंगी। अब आप class 7th को सिलेक्ट करते हैं तो 7th के सारे सब्जेक्ट आ गए। नाइन टेंथ में जब आ जाए तब नाइन टेंथ को सिलेक्ट करना, नाइन टेंथ के सब्जेक्ट्स आ जाएंगे आपके। अच्छा, संस्कृत पे क्लिक किया तो आपके सामने संस्कृत के यहाँ पे पेज आ जाएगा संस्कृत का, और यहाँ पे आपको संस्कृत में ही चैप्टर वाइज वीडियोस मिलती जाएंगे। अभी फिलहाल 3 चैप्टर्स हैं, धीरे धीरे अभी अपन 7 पे पहुंचते जा रहे हैं, सारी प्लेलिस्ट यहाँ पे बनती जाएगी। अच्छा, चैप्टर वाइज पढ़ाई कैसे, जैसे आप शुरुआत से पढ़ते चले आ रहे हो, हो सकता है आपको तीसरे पाठ में आपने जो स्वावलंबन है उसके अभ्यास छूट गए हो, है ना। प्लेलिस्ट में ढूंढोगे तो ऊपर से नीचे तक ढूंढना पड़ेगा, थोड़ी परेशानी आ सकती है। लेकिन यहाँ पे सिंपल से स्टेप है कि चैप्टर 3 की प्लेलिस्ट खोली, तीनों लेक्चर देखने लगे कि कौन सा अनुवाद है, कौन सा अभ्यास है। अभ्यास पे क्लिक करेंगे, अभ्यास का वीडियो आ जाएगा। जैसे कि चैप्टर वन का हम आपको खोल के दिखाते हैं कि इसके थ्री लेक्चर्स हैं और उसमें हमने पहला वाला क्लिक किया तो हमारे सामने पहला वीडियो ओपन हो गया। ठीक है, यहीं से नेक्स्ट पे भी जा सकते हैं। अर्थात मतलब ये है कि थोड़ी सी जैसे आ, कोई भी चीज़ ढूंढने में जहाँ परेशानी हमें आ जाती है प्लेलिस्ट में, क्योंकि वहाँ पे सारी चीज़ें एक साथ होती हैं, यहाँ उनको छोटी छोटी प्लेलिस्ट में डिवाइड कर दिया है लेसन के हिसाब से कि पहले चैप्टर का कितनी चीज़ें हैं, दूसरे में कितनी है, तीसरे में कहती ऐसे। इस प्रकार से पढ़ाई भी आसानी हो जाती है और आपको याद भी जल्दी हो जाएगा, समझ में भी जल्दी आ जाएगा और मिल जाएगा आसानी में। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में हम अपना नया पाठ शुरू करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।